Hello everyone, welcome to Padhle 1130। लो जी, आ गए हम आपके सामने आज एक नया चैप्टर लेके जिसका नाम है Thermal Properties Of Matter. तो यहां से आपकी एक नई यूनिट स्टार्ट होती है बच्चों, जिसका नाम है हीट। आज से जो भी हम बात करेंगे वो हीट से रिलेटेड करेंगे। अभी तक हमने जो भी बात करी थी वो सॉलिड से रिलेटेड थी, इवन मैकेनिकल वे में रिलेटेड थी, जो कि अभी हमारे रिसेंटली जो दो चैप्टर्स कंप्लीट हुए हैं, जो कि mechanical properties of solids and fluids, जिसको फ्लूइड डायनेमिक्स बोलते हैं, वो भी कुछ हद तक या पूरे ही पूरे मैकेनिक्स पे डिपेंड करते हैं। ठीक है, चलो तो आज हम एक नई यूनिट स्टार्ट करेंगे और एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। तो भाई लोग सब बढ़िया, एकदम मस्त है ना, फिट एंड फाइन, एकदम अच्छे से खाते पीते रहिए एंड पढ़ाई करते रहिए। चलिए तो अपन इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले अपना एक ओवरव्यू ले लेते हैं कि हमें इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ना है, आज कितने टॉपिक्स को कवर करना है एंड आगे जाके इसका नेक्स्ट लेक्चर आएगा उसमें आपको क्या-क्या पढ़ना है। चलो सबसे पहले जो इस चैप्टर में आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं उसमें सबसे पहले आप देखेंगे कि हीट क्या होता है। क्या बच्चों, हीट के बारे में आप देखेंगे कि हीट क्या होता है, ठीक। फिर उसके बाद हम देखेंगे कि टेम्परेचर क्या होता है, है ना, यही तो बेसिक चीज है। अगर इसी के बारे में नहीं जानेंगे तो हम कैसे बताएंगे आगे की स्टोरीज क्या चल रही है, राइट। Then उसके बाद आपका नेक्स्ट टॉपिक आएगा थर्मोमेट्री। थर्मोमेट्री, इससे हम टेम्परेचर की मेजरमेंट की बात करते हैं जब भी कि टेम्परेचर को मेजर करना है, जो भी स्केल्स वगैरह होती हैं वो सारी बातें हम थर्मोमेट्री में करते हैं, ठीक। Then उसके बाद हम अपना नेक्स्ट टॉपिक पर आएंगे, वो होगा हमारा thermal expansion, राइट। इसमें भी काफ़ी टाइप्स के thermal expansion होंगे, लीनियर, वॉल्यूमेट्रिक, है ना, सबने पता है, अभी जो जो रिवीजन कर रहे हैं उनको भी पता है, राइट। एरिया का भी होगा, राइट, उनके रिलेशंस क्या होंगे, करेक्ट। Then उसके बाद हम आखिरी में आएंगे अनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर, कि वाटर का कैसा क्या बिहेवियर होता है। उसके बाद हम लोग डेंसिटी की बात कर लेंगे, डेंसिटी लिक्विड वगैरह की कैसे चेंज होती है हीट की वजह से, राइट, टेम्परेचर चेंज होने की वजह से। चलिए आज इन टॉपिक्स को करेंगे एंड इस चैप्टर में और भी टॉपिक्स हैं, like specific heat capacity, right, heat transfer भी की बात करेंगे हम लोग, स्टेट चेंज की भी बात करेंगे। फिर हमारा जैसे हीट ट्रांसफर में ये आ जाएगा कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन, राइट, फिर न्यूटन्स लॉज ऑफ कूलिंग, है ना, हम आखिरी तक वहां तक भी जाएंगे। चलिए तो इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं एंड सबसे पहला टॉपिक जो आता है हमारे सामने वो क्या आता है भाई, आता है heat and temperature. चलिए इसकी एक फील लेते हैं हम कि हीट होती क्या है, है ना, हीट होती क्या है। स्टार्टिंग है, सबसे पहले इसकी फील लेंगे अपन लोग। चलो आओ भाई, अगर हीट की बात करूं तो आधे बच्चे मुझसे बोलेंगे कि सर हीट एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है। क्या है? Form of energy. चलो बच्चों आपकी बात मान ली कि सही बात है, हीट हमारी एक टाइप की एनर्जी है, ठीक। तो अगर मैं इसकी यूनिट की बात करूं बच्चों, अगर इसकी यूनिट की बात करूं तो एनर्जी की यूनिट क्या होती है? एनर्जी की यूनिट होती है जूल, ठीक। और अगर मैं हीट की यूनिट की बात करूं तो हीट की यूनिट भी जूल होगी। क्यों? अगर वो भी तो एनर्जी बोल रहे हो आप, कोई बात नहीं। क्या वर्क की यूनिट भी जूल होती है? बिल्कुल होती है। तो क्या है, मैं यहां से ये बोल सकता हूं कि हीट और वर्क एक ही चीज है?
अरे एक ही चीज होती तो नाम तो सेम होते कम से कम, नाम ही सेम नहीं है तो इसका मतलब कुछ ना कुछ तो डिफरेंस है, है ना। क्या डिफरेंस है वो देखते हैं अपन लोग। बच्चों जो वर्क होता है, वर्क, वर्क हम जब करते थे, अरे वर्क मतलब ये नहीं होमवर्क वगैरह नहीं, मैकेनिक्स की बात कर रहा हूँ, वहां पे आओ, मैकेनिक्स पे आओ, इतनी जल्दी मत भूलो। मैकेनिक्स में जब बात करते थे तो वर्क होता था, तो इसका मतलब होता है मैकेनिकल वे, ये होता था मैकेनिकल वे। किस चीज का mechanical way? Mechanical way of transfer of energy, mechanical way of transfer of energy. बोलो समझ आया? Mechanical way of transfer of energy, ये होता था हमारा वर्क। हीट क्या होता है? हीट एक नॉन मैकेनिकल वे होता है बच्चों। क्या होता है हीट? देखो नॉन मैकेनिकल वे। अब सुनो नॉन मैकेनिकल वे क्यों बोला मैंने, mechanical way, non mechanical way of transfer of energy. ठीक, चलिए एक बात बताओ, ये मैकेनिकल वे क्यों होता था वर्क? जब भी कोई हम सॉलिड में क्या बात करते थे कि मान लो कोई मास एम होता था हमारे पास और उस पर हम क्या करते थे, एक फोर्स लगाते थे, मान लो ये लगा दी मैंने एफ, और ये क्या, इसको हम कुछ डिस्प्लेस कराते थे। कैसे? ये एक्सटर्नल फोर्स लगा रहे हैं यहाँ पे, ये एक्सटर्नल फोर्स है, ठीक। तो मान लो ये कुछ डिस्प्लेस हो जाएगा, यहाँ आ गया है ना एम मास, ठीक। मान लो डेल्टा एक्स डिस्प्लेस हुआ, तो इसको डिस्प्लेस करा किसने किया? हमने ही तो किया। अरे हमने नहीं कोई एक्सटर्नल फोर्स कुछ भी लगाया, वो हमने ही तो लगाया है ना। तो उसको हमने वर्क किया, वर्क कितना किया? एफ डी एक्स, ये एफ क्या एक्सटर्नल फोर्स। अब या तो ये इसकी काइनेटिक एनर्जी में बदल जाएगा या फिर इसकी पोटेंशियल एनर्जी में। अगर आप इसको एकदम खींच दोगे तो वो काइनेटिक में बदल जाएगा, स्पीड आ जाएगी उसके पास। और अगर आप इसको बड़े आराम आराम से खींचोगे, बड़े आराम आराम से कि इसके पास वेलोसिटी आए ना, तो वो पोटेंशियल में बदल सकता है, है ना, काइनेटिक में भी बदल सकता है और पोटेंशियल में भी बदल सकता है। बिल्कुल सही सही। तो ये हो गया एक मैकेनिकल वे। अब हीट क्या है, देखो हीट क्या है, मैंने क्या लिखा आपके सामने, देखो non mechanical way, non mechanical way. अब इसका ट्रांसफर कैसे होता है, इसका ट्रांसफर कैसे होता है सर? ये जानने के लिए कि नॉन मैकेनिकल वे कैसे है, उसके लिए आपको थोड़ी टेम्परेचर की बात करनी पड़ेगी, टेम्परेचर की नॉलेज होनी पड़ेगी कि टेम्परेचर क्या होता है, ठीक है। चलो तो यहां से हम बात कर लेते हैं अब कि टेम्परेचर क्या होता है, ठीक। टेम्परेचर की कोई डेफिनेशन बताना चाहेगा? हाँ sir, the hotness and coldness is temperature, the measurement of hotness and हाँ हाँ सब लोग वही याद करते हैं बच्चा, कोई दिक्कत नहीं, सब लोग वही याद करते हैं, एनसीईआरटी में वही दिया हुआ है, the measure of hotness and coldness is temperature. चलो आप टेम्परेचर की जो डेफिनेशन है मैं यहाँ लिखने वाला हूं आपके लिए, average vibrational, average vibrational kinetic energy Average vibrational kinetic energy of each molecule. बच्चों जिसको मेरी स्पीड स्लो लग रही है प्लीज अपनी स्पीड बढ़ाकर, यूट्यूब पे एक ऑप्शन होगा उसको बढ़ाकर आप देख सकते हैं, क्योंकि मुझे उन बच्चों को लेके भी चलना है जिनको आराम आराम से पढ़ना है, उनको आराम आराम से समझ आता है, राइट। लेकिन अगर आपको ये स्लो लग रहा है तो आप स्पीड बढ़ाइए, one point zero point two five करके निकाल दीजिए, आपको सब समझ आता चला जाएगा, राइट। चलो हम टॉपिक पे वापस आते हैं। एवरेज वाइब्रेशनल काइनेटिक एनर्जी, और मैं इसको डायरेक्टली भी लिख सकता हूं एवरेज, एवरेज एनर्जी। क्या एवरेज एनर्जी क्या? पर मॉलिक्यूल, पर मॉलिक्यूल। आओ इसकी फील लेते हैं, आओ इसकी फील लेते हैं। इसका मतलब क्या है? एनर्जी, एक मॉलिक्यूल की वाइब्रेट होने की एनर्जी को हम टेम्परेचर बोलते हैं। टेम्परेचर कैसे, ये रहा मॉलिक्यूल, ये वाइब्रेट हो रहा है, ऐसे भी हो सकता है, ऐसे भी वाइब्रेट हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है, है ना, वो तो स्पेस में है ना। तो चलो अब समझते हैं इसकी फीलिंग और, और अच्छे से समझते हैं। मान लो मेरे पास दो मटेरियल है बच्चों, ठीक है, मान लिया मैंने मटेरियल है, एक ही बॉक्स ये है और एक बॉक्स ये रहा, ठीक। इसके अंदर कुछ मॉलिक्यूल है, मान लो ये रहा मॉलिक्यूल, ठीक, दो मॉलिक्यूल मान लो, और इसके अंदर भी मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है। मान लो इसका टेम्परेचर है 50 डिग्री सेल्सियस और इसका है 25 डिग्री सेल्सियस। मैंने क्या बोला, टेम्परेचर क्या है? एवरेज वाइब्रेशनल काइनेटिक एनर्जी हर मॉलिक्यूल की। तो इसके पास भी कुछ वाइब्रेशनल काइनेटिक एनर्जी होगी, इसके पास भी होगी, वाइब्रेट कर रहे होंगे। इसका टेम्परेचर ज्यादा तो ये ज्यादा तेज वाइब्रेट कर रहे होंगे, झक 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 झका झक झका झक, और ये ये सक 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 सक, ये शाहरुख खान बन गया है ना, बड़े आराम आराम से आहा, है ना। तो ये बड़े आराम आराम से ऐसे वाइब्रेट कर रहा है और ये बड़े तेज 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 कर रहा होगा। अब मैं क्या करूंगा पता है, इन दोनों को उठाया और मैंने चिपका दिया, फेविकॉल से नहीं चिपकाया यार, मतलब पास में लाके उनको कांटेक्ट में ला दिया। कांटेक्ट में लाएंगे तो क्या होगा, मॉलिक्यूल्स के बीच में कोलिजन होगा। कोलिजन होते ही क्या हुआ कि यहां के मॉलिक्यूल ने यहां के मॉलिक्यूल को कुछ काइनेटिक एनर्जी दे दी। अब वो कैसे दे दी काइनेटिक एनर्जी? भाई इसकी काइनेटिक एनर्जी ज्यादा है वाइब्रेट करने की, इसकी कम है। जब टकराएंगे तो इसकी तेज नहीं हो जाएगी, हो जाएगी। इसका मतलब इसकी एनर्जी बढ़ गई, और एनर्जी बढ़ गई मतलब टेम्परेचर बढ़ गया, है ना। एनर्जी बढ़ गई मतलब टेम्परेचर बढ़ गया, एक तरीके से यही हो गया ना। इसका टेम्परेचर कैसे बढ़ा? एनर्जी बढ़ी, मतलब एनर्जी का ट्रांसफर हुआ। समझ आ रही है मेरी बात को, फील आ रहा है? एनर्जी का ट्रांसफर हुआ, एनर्जी का ट्रांसफर हुआ, इसी को तो हीट बोलते हैं बच्चों। एनर्जी का ट्रांसफर हुआ भाई, उसकी kinetic kinetic vibrational kinetic energy बढ़ गई कि नहीं, तो उसके कुछ ना कुछ ट्रांसफर हुआ, मतलब कुछ ना कुछ एनर्जी गई, वही तो हीट होती है। तो क्या मैं यहां पे ये बोल सकता हूं कि हीट का ट्रांसफर या हीट कब फ्लो होगी, कब फ्लो होगी? जब वहां पे डिफरेंस इन टेम्परेचर हो।
डिफरेंस इन टेम्परेचर हो। बोलो मेरी बात समझ आ रही है, मैंने ऐसा क्यों बोला? अरे अगर टेम्परेचर ये भी 25 और ये भी 25 मान लो, ये भी इतने पे वाइब्रेट कर रहा है, ये भी इतने पे वाइब्रेट कर रहा है, तो कुछ होगा? टकरा दो कुछ नहीं होगा, सेम होगा। लेकिन जिसके पास ज्यादा है वो कम वाले से टकराएगा तो कुछ ना कुछ उसकी स्पीड बढ़ा देगा और इसकी कम हो जाएगी। समझ आ रहा है? अरे एक कार पीछे से आ रही है जूम, पर एक आराम से चल रही है, जब टक्कर पड़ती है तो क्या होता है, दोनों साथ में घिसट जाती है कि नहीं? मतलब इसकी भी कुछ कम हो गई और इसकी तो बढ़ गई यार। वही चीज, वही चीज, वही चीज। समझ आया बात? फील आया हीट का, टेम्परेचर का फील आया? चल तो यहां से हमें एक चीज तो पता लग गया कि सर, आप बोलोगे कि सर हीट जब भी फ्लो होगी या जब भी ट्रांसफर ऑफ एनर्जी होगा, कब होगा? जब डिफरेंस इन टेम्परेचर हो। बिल्कुल सही। क्या ये नॉन मैकेनिकल भी दिख रहा है? क्या इसमें आपने कोई काम किया? नहीं। इसको भी टेम्परेचर दे दिया, गर्म कर दिया, इसको 25 पे कर दिया, दोनों को साथ ला के रख दिया, बस हो गई। समझ आया? आगे बढ़े अपन, चलो आगे बढ़ते हैं। तो यहां अपने हीट और टेम्परेचर देखा कि हीट क्या होता है और टेम्परेचर क्या होता है। चलो अब अगले टॉपिक पे आते हैं, हमारा है थर्मोमेट्री। बच्चों इस टॉपिक्स को आगे बढ़ाने के लिए, चैप्टर को आगे बढ़ाने के लिए हमें किसी ना किसी चीज़ पे तो कूदना पड़ेगा, है ना। तो हम कूदे हैं थर्मोमेट्री पर। ये क्या करता है, टेम्परेचर मेजर जिस ब्रांच में करते हैं, लाइक एक ब्रांच होगी या कुछ भी बोल लो, जब भी हम मेजरमेंट ऑफ टेम्परेचर की बात करते हैं तो हम उसे थर्मोमेट्री बोलते हैं, राइट। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मेजरमेंट, मेजरमेंट ऑफ टेम्परेचर। बच्चों एक चीज और, यही कि डेफिनेशन वगैरह, राइट, डेफिनेशन तो हर बुक में मिल जाएगी, हर बुक में डेफिनेशन मिलेगी आपको, न्यूमेरिकल्स भी हर बुक में मिल जाएंगे, राइट। आपको अगर वो छापना है तो वो बात अलग हो जाती है, लेकिन अगर आपको समझना है तो समझने के लिए इसको देखो। अगर ये आपको समझ में अच्छे से आ गया ना तो ये मान लो आपको डेफिनेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप ऑन द स्पॉट बना दोगे। यार कोई टेम्परेचर पूछेगा मैं समझ जाऊंगा, क्या काइनेटिक एनर्जी कौन सी वाइब्रेट करता है, या एनर्जी बोल लो, छोड़ो काइनेटिक, वो तो आइडियल के लिए काइनेटिक एनर्जी होती है, बाकियों के लिए तो और भी एनर्जी आ जाती है, राइट। तो एनर्जी, एनर्जी आ गया, एवरेज वाइब्रेशनल एनर्जी एक एक मॉलिक्यूल की, टेम्परेचर खत्म। समझ आ रहा है? तो आप लिख सकते हो अपने वर्ड्स में, ठीक। चलो मेजरमेंट ऑफ टेम्परेचर थर्मोमेट्री की बात करेंगे। तो देखो आपने हमेशा देखा होगा हम लोग टेम्परेचर जब भी बताते हैं किस किस में बताते हैं, डिग्री सेल्सियस में बताते हैं, केल्विन में भी बताते हैं, सबको पता है केल्विन में भी बताते हैं, केल्विन में भी बताते हैं, है ना, और फ़ारेनहाइट में भी बताते हैं बच्चों, अरे एफ, और ये क्या था? सेल्सियस, ठीक। चलो इन स्केल्स के आपको फॉर्मूले जैसे याद ही होंगे, काफी बच्चों को पता होगा। क्या होता था बच्चों? F minus thirty two by nine is equal to C by five. और आपको एक और पता था, C equals to two seventy three point one five plus K, right. उल्टा लिख दिया मैंने, उल्टा लिख दिया, इसीलिए तो बोलते हैं रट के नहीं बैठना चाहिए, रट के बैठेंगे गलत हो जाएगा। मैं आपके सामने निकाल के दिखाऊंगा इसको, ठीक। तो क्या आता था? K equals to two seventy three point one five plus C. बोलो, ये तो चलो मेरे को, मैं मान के चल रहा हूं इतने बच्चों ने इसको याद करके रखा होगा, राइट। लेकिन अगर हम एक बेसिक फॉर्मूला निकाल लें, बेसिक मतलब कि कोई भी दुनिया की स्केल बना दें, देखो ये केल्विन है, फ़ारेनहाइट है या डिग्री सेल्सियस है, ये स्केल्स हैं। सेल्सियस की स्केल अपनी बात करती है, केल्विन अपने हिसाब से बात करता है। भाई अगर मैं भी कोई नई स्केल बना दूं, कोई भी नई स्केल बना दूं, उसके बारे में भी मैं कैलकुलेशन कर सकता हूं, है ना, मैं अपनी स्केल से नाप लूंगा। समझ रहे हो मेरी बात को? तो हम एक ऐसा फॉर्मूला डिराइव या एक ऐसे कॉन्सेप्ट्स की बात करेंगे, एक इतनी छोटी सी चीज निकालेंगे जो कि हर स्केल पे अप्लाई कर सकते हो, हर स्केल पे आप अप्लाई कर सकते हो, राइट। तो ये सारी चीजें ऑन the spot निकल के आ जाएंगी। चलो वो चीज निकालने से पहले मेरी एक चीज बताओ यहाँ पर, ठीक है, हम बात करेंगे, अब मेरी एक चीज बताते चलो। यहाँ क्या था? सेल्सियस था बच्चों, ठीक है। चलो आ जाओ, देखो बच्चों, हमने टेम्परेचर को हमने टेम्परेचर को पता करने के लिए दो रेफरेंस पॉइंट माने। कौन से माने दो रेफरेंस पॉइंट्स? एक तो माना, एक माना मैंने कौन सा? Steam point, sorry ice point, ठीक। आइस पॉइंट, आइस पॉइंट को मैं क्या बोल दूंगा? मेल्टिंग ऑफ आइस, ठीक। और एक क्या माना मैंने? Boiling of water, boiling of water. और बॉइलिंग ऑफ वाटर को क्या बोल दिया मैंने? स्टीम पॉइंट, इसको बोल रहा था स्टीम पॉइंट, ठीक। चलो चलो, अब हमने क्या देखा बच्चों, हमने देखा ये स्टीम पॉइंट और आइस पॉइंट की जब हम बात कर रहे हैं तो हमने ये तीनों स्केल के लिए देखा कितना कितना होता है, है ना। तो मैंने सबसे पहले बात करी अगर, मैंने सबसे पहले बात करी अगर सेल्सियस स्केल की, सेल्सियस, ठीक, डिग्री सेल्सियस की, तो इसका स्टीम पॉइंट, हमारा आइस पॉइंट कहां पर आया? जीरो पे, जीरो डिग्री सेल्सियस पे बोलते हैं कि आइस पॉइंट है, ठीक है। स्टीम पॉइंट इसका क्या बोलते हैं? हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे बोलते हैं, ठीक। ये किसकी बात कर दी मैंने? सी की बात कर दी। चलो ऐसी अगर मैं केल्विन की बात करूंगा तो केल्विन क्या बोलेगा? केल्विन की बात कर रहा हूं तो केल्विन के लिए क्या होता है, कितना होता है केल्विन के लिए?
वन फाइव, और इसके लिए कितना होता है 373.15, ठीक। और ऐसे ही अगर मैं उसकी बात करूं, किसकी, आखिरी कौन सा बचा हमारा फ़ारेनहाइट, तो वो कितना होता है 32, और यहाँ कितना होता है 212। ये इसके स्टीम पॉइंट्स हैं और ये इसके आइस पॉइंट्स हैं बच्चों, ठीक है। चलो, और ये किसका था हमारा एफ का। चलो अब मैं क्या करूंगा, देखो अब मैं क्या करूंगा, मेरे को इसकी वैल्यूज चाहिए, इनके बीच में रिलेशन चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, एक ग्राफ बनाता हूँ। कैसा ग्राफ बनाऊंगा वो देखो, देखो यहाँ मैंने एक ऐसा ग्राफ बना लिया, ठीक है बच्चों। ठीक है सर, आपने जैसा बनाया हम भी बना लेते हैं, रुको। चलो इस पे ले लिया मैंने एफ फ़ारेनहाइट और यहाँ पे सेल्सियस, इन दो की मैं बात कर लेता हूँ, ठीक। चलो तो मैंने क्या बोला, एक तो जीरो और हंड्रेड। चलो मैं क्या बोलता हूँ, जब जीरो डिग्री सेल्सियस है तो कितने फ़ारेनहाइट है, कितने फ़ारेनहाइट है, थर्टी टू। तो मान लो इस पॉइंट पे, किस पे, यहाँ पे जीरो डिग्री होगा। चलो यहाँ पे जीरो डिग्री है तो यहाँ पे फ़ारेनहाइट कितना है, मान लो ये रहा थर्टी टू। चलो मान लिया, तो एक पॉइंट मेरा यहाँ आ गया, कौन सा आ गया, ये आ गया। चलो दूसरा पॉइंट निकालें, अगर ये हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है तो कितना आ रहा है, दो सौ बारह। तो अगर इसका हंड्रेड यहाँ पर कुछ है, ये हंड्रेड, ठीक, यहाँ पर कुछ हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है, थोड़ा आगे मान लेते हैं, नहीं तो फिर आगे दिक्कत आने वाली है। आ जाओ, मान लो यहाँ पे हंड्रेड होगा तो उसके लिए दो सौ बारह फ़ारेनहाइट यहां कहीं होगा, दो सौ बारह, चलो मान लिया। तो ये कहां मिलेगा आके, यहां कहीं मिलेगा आके, यहां, सही है, चलो सही है। तो एक पॉइंट मेरा ये आया और एक पॉइंट मेरा ये आया, इन दोनों को मैंने मिला दिया, क्या ये एक लाइन बन के आ गई मेरे पास, बिल्कुल सही। अब मैं एक रैंडम पॉइंट मान लेता हूं बच्चों, रैंडम मान लो किसी पर, किसी डिग्री सेल्सियस सी पे फ़ारेनहाइट की वैल्यू कितनी है, कितनी है, ये होगी कुछ फाइव वैल्यू एफ, ठीक, मान लिया मैंने वो पॉइंट। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक। तो अब मैं क्या एक बात बोल सकता हूँ, अगर मैं इसको ए बोल दूं, इसको मैं लाइन को यहाँ ज्वाइन कर दूं, इसको ए बोल दूं, इसको बी बोल दूं, इसको सी, इसको पी एंड क्यू, तो क्या आपको दिख रहा है triangle A B C and triangle A P Q, दोनों सिमिलर ट्रायंगल दिख रहे हैं आपको, इन दोनों का एंगल सेम है, ठीक। तो मैं क्या यहां से ये बोल सकता हूं बच्चों, B C upon P Q is equals to A C upon A Q, बोलो दिख रहा है? देखो B C upon B Q equals to A C upon A Q लिख दिया मैंने। चलो बी सी क्या है बच्चों, यहां की हाइट माइनस यहां की हाइट, यहां की हाइट एफ है और माइनस कितना कर दूं, थर्टी टू, तो क्या लिख दूंगा एफ माइनस थर्टी टू, बिल्कुल सही। चलो पी क्यू क्या है मेरा, दो सौ बारह माइनस थर्टी टू लिख दो, दो सौ बारह माइनस थर्टी टू। चलो ए सी कितना है, सी माइनस जीरो, And A Q कितना है, हंड्रेड माइनस जीरो। ये जो चीज निकल के आएगी वो क्या आएगी, यही आएगी, F minus thirty two upon nine is equals to C upon five. ठीक, अब सुनो, ये तो आप हर किसी के लिए नहीं कर सकते, है ना, हर किसी के लिए ऐसे ग्राफ बनाओगे। एक चीज इसमें जो कांस्टेंट होती है वो मैं आपको बताता हूँ क्या होती है। देखो अब मैं एक चीज लिखने वाला हूँ, इसको ध्यान से देखो क्या लिखूंगा। देखो, reading, reading minus ice point, ice point whole upon, क्या किया मैंने, whole upon, whole upon steam point, steam point minus ice point, वापस से आइस पॉइंट। ये बच्चों ये होता है कांस्टेंट, ये होता है कांस्टेंट, चाहे कोई भी स्केल हो, ये होता है कांस्टेंट, ये कांस्टेंट होता है। ये है मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, इसको आप ध्यान रखो। अगर आप ये भूलते हो तो चलता है, ठीक है, अगर आप ये भी भूल जाते हो तो चलता है। अगर आपको ये याद है, ये चीज समझ आती है, तो आप सब कुछ कर सकते हो। देखो कैसे, देखो कैसे आपके सामने ही मैं एक पूरा निकाल के बता देता हूँ। रीडिंग मान लो कुछ फ़ारेनहाइट है या कोई डिग्री सेल्सियस है या कुछ ना कुछ वैल्यू के की है, उनको मैंने एफ के सी मान लिया। मान लो अगर सेल्सियस की बात करूं तो मान लो सी मेरी रीडिंग है कुछ माइनस आइस पॉइंट जीरो, यहां देखो अब स्टीम पॉइंट कितना है hundred minus ice point zero. Fahrenheit की बात करो, एफ कुछ रीडिंग होगी, ये रहा एफ, ये रहा, इसका कितना है मेल्टिंग, हाँ melting of ice, ice point कितना है थर्टी टू, इसका स्टीम पॉइंट कितना है बोलो जल्दी दो सौ बारह minus thirty two ice point. यही मैं बात कर लूं के की, तो इसका आइस पॉइंट कितना है two seventy three point one five whole upon three seventy three point one five minus two seventy three point one five. इन दोनों को, इन दोनों को सॉल्व करो, ये पूरा कांस्टेंट होगा, कुछ भी होगा कांस्टेंट होगा। इन दोनों को सॉल्व करो, ये आ जाएगा, इसको और इसको सॉल्व करो, ये आ जाएगा। समझ आया? I hope आपको चीज़ें क्लियर होती जा रही होंगी, कैसे कैसे चीज़ें आ रही हैं, कैसे कैसे नहीं आ रही, सब समझ आ रहा होगा आपको, है ना। कोई भी दिक्कत, कोई भी दिक्कत बिल्कुल नहीं होनी चाहिए बच्चों, इतनी इजी तरीके से बता रहा हूँ, और कैसे बताना चाहिए बताओ। चलो अगर अभी भी नहीं आया तो एक मैं न्यूमेरिकल बता रहा हूँ आपको, इसके बाद उसको आप फाइंड करके बताओ कि कैसे होगा, ठीक। मैं आपको बता देता हूँ, सॉल्व आप कर लेना, ठीक। उसने बोला मानो कन्वर्ट, ये क्वेश्चन है, या मैं बोल रहा है कन्वर्ट 50 डिग्री सेंटीग्रेड या 50 degree Celsius to Kelvin and Fahrenheit, simple. अब मैं क्या बोलूंगा, मुझे कुछ नहीं पता, मैं बोलूंगा कितना बोल रहा है, सी की रीडिंग बता रहा है कितनी, 50 माइनस आइस पॉइंट, देखो यहां मैं लिख देता हूं आपके लिए फिर से, रीडिंग, ठीक, रीडिंग माइनस क्या लिखूंगा, ice point whole upon steam point minus ice point. बोलो समझ आया? आया समझ? मैंने क्या लिखा, पुराने पेज की चीज लिख दी यार बच्चों, देखो वही चीज तो लिख दी, ice point, I P S P, I P S P, ठीक है, समझ आया। चलो तो मैं क्या बोलूंगा, सेल्सियस के लिए 50 रीडिंग, आइस पॉइंट कितना उसका जीरो है ना, ice point zero whole upon whole upon steam point है बच्चों 100 है, माइनस जीरो, ठीक, इज इक्वल्स टू केल्विन के लिए क्या लिखूंगा, कुछ ना कुछ रीडिंग होगी, माइनस आइस पॉइंट कितना है उसका 273.15 है ना, स्टीम पॉइंट कितना है 373.15 माइनस 273.15। यहां से के की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। सेम चीज इसके लिए कर दो आप, क्या बोलोगे, 50 minus zero upon hundred minus zero is equals to Fahrenheit के लिए एफ, आइस पॉइंट कितना होता है 32, स्टीम पॉइंट होता है सर 212 माइनस 32। बताओ बच्चों यहाँ से एफ और के निकाल लोगे, एफ और के निकाल लोगे, बोलो जल्दी जल्दी बोलो, जल्दी बोलो मेरे प्यारे बच्चों, है ना, एग्जाम की टेंशन हो रही है सबको, कोर्स हो पाएगा नहीं हो पाएगा, अरे सब हो जाएगा, आप बस पढ़ते रहो, पढ़ते रहो, सब कुछ हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा, है ना, सब कुछ हो जाएगा। चलो तो यहां से आप ऐसे निकाल सकते हो, ठीक। चलो एक क्वेश्चन करवा रहा हूं मैं आपको, इसके चार ऑप्शंस दिए गए हैं, ऐसे क्वेश्चंस वो जरूर पूछते हैं अगर पूछा जाए तो, इवन आईआईटी में भी अगर, वैसे आते नहीं इन कॉन्सेप्ट से, लेकिन अगर आ गया धोखे में तो इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक। चलो यहाँ हम इस क्वेश्चन को करेंगे बच्चों, आओ। ऑन रूमर्स एक स्केल दी गई है हमें, रूमर स्केल, कोई भी स्केल मान ली, मेरा नाम मान दो अभिनव स्केल, है ना, बच्चा स्केल, पढ़ ले इलेवेंथ is scale, ठीक है। चलो तो हमें क्या बोला गया, on Reaumur's scale the temperature, Reaumur's scale of temperature, the melting point of ice and the boiling point of water are taken as 0 R and 80 R. जैसे K है, F है, डिग्री सेल्सियस है, ऐसे ही उनने R बोल दिया उसको, ठीक है।
तो हमें एक स्केल दी गई है नई, उसके मेल्टिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट कौन सा हो गया बच्चों? आइस पॉइंट हो गया है ना, ये आइस पॉइंट दिया हुआ है हमें, आइस पॉइंट, ठीक है। और एक क्या दिया है? बॉइलिंग पॉइंट। बॉइलिंग पॉइंट कौन सा हो गया बच्चों हमारा? स्टीम पॉइंट, ठीक है, स्टीम पॉइंट। तो क्या यहां से हमें आइस पॉइंट और स्टीम पॉइंट दिए हुए हैं इसकी नई स्केल की? बिल्कुल सही। अब हमसे बोल रहा है the freezing point and boiling point. Freezing मतलब वही हो गया मेल्टिंग पॉइंट वाला आइस का, ठीक है। Freezing point and boiling point of mercury. देखो यहाँ पे उन्होंने एक चीज चेंज करी है, मरकरी। अभी वाटर के लिए बोल रहा था, मरकरी के लिए बताया है सेल्सियस स्केल पे। Mercury on Celsius scale are 39 C and 367 C respectively. Express the temperature on Reaumur's scale. देखो बच्चों उनने क्या किया है, क्या गेम खेला है। आपसे बोला है कि र्यूमर्स स्केल जो है वो वाटर की अगर बात करें तो उसमें वाटर का मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट दे रखा है आपको, ठीक है। और पूछ किसका रहा है, पूछ किसका रहा है? मरकरी के लिए पूछ रहा है। मरकरी का फ्रीजिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट किसका दिया है? वाटर का दिया है। देखो वाटर का, सॉरी मरकरी का दिया हुआ है फ्रीजिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट। मरकरी के लिए र्यूमर्स स्केल की वैल्यूज पूछ रहा है, इंफॉर्मेशन आपको दे रहा है वाटर के लिए और इसकी बोल रहा है। अब मुझे एक चीज बताओ बच्चों, अगर मेरी हाइट है मान लो 100 मीटर, ठीक है, और आप जैसे बच्चे बैठे हो और आपकी हाइट है मान लो 10 मीटर, ठीक, मेरी हाइट है 100 मीटर, ये रहा मैं, ठीक है, अरे थोड़ा बड़ा बनाऊंगा यार, 100 मीटर, और आपकी हाइट है 10 मीटर, ठीक है, 10 मीटर, ठीक। अभी आप यहां खड़े हुए हो, मान लो आपको और मेरे को कुछ गुंडे आए, उनने पानी में ढकेल दिया या किसी लिक्विड में पटक दिया, ठीक है, चलो, तो मान लो उस लिक्विड में गिरने के बाद अगर उनने ऊपर से देखा तो उनको आपकी हाइट कितनी दिख रही है? उनको आपकी हाइट दिख रही है भाई अब 5 मीटर दिख रही है। तो उन्हें मेरी हाइट कितनी दिखेगी बच्चों बताओ, कितनी दिखेगी? अरे आधी तो दिखेगी। समझ आ रही मेरी बात? अगर मेरी हाइट मान लो अभिनव, अभिनव की हाइट बच्चों की हाइट से 10 टाइम्स ज्यादा है, तो यहां अगर 10 है तो 100, और यहां उन्हें आधी दिख रही है तो मेरी क्या उनको पूरी दिखेगी? मैं भी तो उसी लिक्विड में हूं तो मेरी भी तो आधी दिखेगी। तो 10 इंटू फाइव कितना हो जाएगा? 50। मेरी बात समझ में आ रही है? अब समझ आएगी मैंने ऐसा क्यों बोला, अब समझ आएगा आपको मैंने ऐसा क्यों बोला। चलो उसको बना रहने देते हैं, ठीक है। ये लो, इसको मैंने बना दिया, सर जी आप भी बन जाओ, इतने 50 मीटर के। अब सुनो मैंने यहाँ क्यों किया ऐसा, देखो उनने हमसे र्यूमर्स स्केल की वैल्यू दे रखी है, क्या दी है? एक स्केल बना दी उनने, यहाँ पे क्या दिया है? आइस पॉइंट कितना दिया हुआ है? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, आइस पॉइंट दिया हुआ है, सॉरी स्टीम पॉइंट लिखेंगे यहाँ पर। सर आप बहुत गलती करते हो, अरे कोई बात नहीं यार, स्टीम पॉइंट, ठीक है, कितना दिया हुआ है जल्दी बोलो, 80 आर, ठीक है। और यहाँ पर आइस पॉइंट कितना दिया हुआ है?
जीरो आर दिया हुआ है, और स्केल कौन सी, आर की, रूमर्स की, यही दिया हुआ है, ठीक है। लेकिन ये बात किसकी की गई है बच्चों, बात किसकी की गई है, वाटर की बात की गई है। तो क्या मैं अगर सेल्सियस में चेंज करूं इसको, क्या मैं इसका रिलेशन निकाल सकता हूं? क्यों, हमें वाटर के लिए सेल्सियस की नॉलेज है। वाटर के लिए सेल्सियस की नॉलेज क्या है, सेल्सियस यहाँ पे हंड्रेड होता था उसका स्टीम पॉइंट, और जीरो होता था उसका आइस पॉइंट, और ये सेल्सियस की, और ये भी बात हमें वाटर के लिए पता थी। बोलो सही है? तो यहां से वाटर के लिए रिलेशन निकाल सकता हूं कैसे, र्यूमर्स की reading R minus ice point zero upon steam point eighty minus ice point zero is equals to, इसके लिए लगा दो, क्या लगाओगे, कोई reading C minus ice point zero upon steam point minus ice point. बोलो यहां से आपके पास एक रिलेशन निकल के आएगा, आया, आ गया R upon four is equals to C by five. तो यहां से आपके पास आर की वैल्यू कितनी आ रही है, four upon five time C. बोलो कुछ गलत किया? नहीं किया। हमें यहां से आर और सी का रिलेशन निकल के आ गया। अब तुम किसी में भी पटक दो भाई, मरकरी की दे दो, किसी की दे दो, हमें क्या मतलब, ये रिलेशन है ना, ये रिलेशन है ना, आप समझ आया? मैं यहाँ पे सौ का हूँ, यहाँ पे दस के आप हो, मेरे को किसी लिक्विड में फेंक दिया आपको, या वहां पे आप पांच देखे जा रहे हो तो मेरे को भी तो पचास ही देखोगे, मैं कोई अलग थोड़ी हूँ। हाँ मतलब सर हूँ, थोड़ा सा अलग हूँ, आ जाओ ठीक। अब हमसे क्या बोला क्या है, अब हमसे सुनो क्या बोला, फ्रीजिंग पॉइंट मतलब आइस पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट मतलब स्टीम पॉइंट मरकरी का दिया हुआ है, कितना, थर्टी नाइन और थ्री सिक्सटी सेवन। तो रूमर्स स्केल के लिए पूछा है। आप सुनो यहाँ पे मैं क्या बोलूंगा, आइस पॉइंट कितना है, थर्टी नाइन सी, किसके लिए, मरकरी के लिए, सॉरी। तो यहां से, यहां से मैं आर के लिए बता सकता हूं कितना होगा, फोर अपॉइंट फाइव सी की जगह रख दो थर्टी नाइन, ये मरकरी के लिए आर आ जाएगा। और ये क्या होगा, क्या होगा, ये भी तो हमारा आइस पॉइंट ही होगा, आइस पॉइंट होगा, है ना। तो यहां से सॉल्व करो तो आर की वैल्यू कितनी आएगी बच्चों, आर की वैल्यू कितनी आएगी, देखो दो का इंटू दो का डिवाइड, मतलब दो का इंटू दो का डिवाइड कितना आ गया, thirty nine into eight upon ten, ये कितना हो गया, एट नाइन या सेवेंटी टू, सेवन एट चौबीस, thirty one upon ten is equal to thirty one point two R. बोलो कौन सा ऑप्शन में दिख रहा है? अरे भाई एक ही ऑप्शन में दिख रहा है, बहुत बढ़िया, thank you question, thank you, मेरा टाइम बचा लिया। अगली वैल्यू आप निकालोगे, समझ आया कैसे निकालोगे? अरे कुछ नहीं, उसकी बॉइलिंग पॉइंट है, बॉइलिंग पॉइंट कितना दिया इसमें, इस बॉइलिंग पॉइंट को उठा के इसी में रख देना फिर से, किसमें, इसमें, सी की जगह वो उसका बॉइलिंग पॉइंट आ जाएगा मरकरी के लिए। समझ आया कैसे किया? क्लियर है चीजें? चलो अपन आगे बढ़ते हैं। अब अब आता है बच्चों thermal expansion. सबको पता है thermal expansion नाम सुन के, थर्मल मतलब हीट, है ना, और एक्सपांशन मतलब एक्सपैंड हो रहा है। लेकिन ऐसा होता क्यों, मुझे जल्दी से एक आंसर दे दो, है ना, जल्दी से मुझे एक आंसर दे दो कि ऐसा होता क्यों है, ऐसा होता क्यों है। चलो आप लोग बोल रहे हो सर क्यों नहीं होगा, क्यों नहीं होगा सर। आप एक चीज़ बताओ, अगर कोई मटेरियल है, मान लो ये मटेरियल है, है ना, कोई भी मटेरियल मान लो, उसको अगर आप हीट दोगे तो क्या होगा सर, उसका टेम्परेचर बढ़ जाएगा। ठीक है, टेम्परेचर बढ़ गया, फिर क्या होगा, फिर वो एक्सपेंड कर जाएगा। अरे पागल बच्चों, एक्सपेंड तो करेगा, लेकिन मैं वही पूछ रहा हूं क्यों करेगा, रीजन बताओ। कंप्रेस भी तो कर सकता है, कंप्रेस भी तो कर सकता है। मान लो ऐसा क्यों होता है, हीट दे दो तो वो एक्सपेंड कर रहा है, नहीं अरे कंप्रेस भी तो हो सकता है हीट देने पे। तो भैया जल्दी से जंप मारिए मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड्स में, जिसने नहीं देखा है जाके इलास्टिसिटी चैप्टर खोलिए, पढ़ ले इलेवन तीस पे आपको मिलेगा। वहां पर मैंने और ज़्यादा बढ़िया ढंग से समझाया हुआ है, बहुत ज़्यादा बढ़िया ढंग से समझाया हुआ है, है ना। जब इलास्टिसिटी को एक्सप्लेन करते हैं ना, उस टाइम समझाया हुआ है कि जब फोर्सेज लगाते हैं तो रीस्टोरिंग फोर्स क्यों लगता है। आओ यहाँ पे एक बार और समझाते हैं। मैंने वहाँ पे मॉलिक्यूल्स को क्या बताया था बच्चों, मान लो ये मेरे मॉलिक्यूल्स हैं और इनके बीच की इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स को मैंने स्प्रिंग फोर्स की तरह शो किया हुआ है, ठीक है। बोलो समझ आ रहा है? अरे सर मॉलिक्यूल गायब हो गए, वाइट वाइट से लिख रहे हो। अरे लो यार, अब फील आ रहा है। चलो आपको उस टाइम याद हो तो एक ग्राफ आता है बच्चों, कौन सा ग्राफ आता है, कौन सा ग्राफ आता है, ये वाला देखो, ऐसा एक ग्राफ आता है। किसके किसके बीच में आता है ये? ये आता है बच्चों potential energy and inter molecular distance. ये रहा इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस, देखो are not, ठीक है, समझ आया। वो कैसा आता है, कैसा आता है, कुछ इस टाइप का आता है, ऐसा, ठीक। हाँ बिल्कुल अच्छा बनाया यार मैंने, वाह यार मैं अच्छा बनाने लग गया, वाह ओ ये। चलो तो और ये चीज क्या थी बच्चों, ये चीज क्या है, ये जो यहाँ पे ये कर्व बन रहा है, यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम है, और जब पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम है तो इसकी डिस्टेंस कितनी है बच्चों, इसकी डिस्टेंस है are not, ठीक। चलो अब मुझे एक चीज बताओ, जब आप उसे हीट दोगे उसकी एनर्जी को बढ़ा रहे हो। अरे हीट का मतलब क्या था, सबसे स्टार्टिंग बताया था टेम्परेचर बढ़ाना, टेम्परेचर, टेम्परेचर कैसे बढ़े, काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी, आ रहा है फील, ठीक है। आपने उसे गर्म किया, हीट दिया, हीट दिया, हीट किया, उसका टेम्परेचर बढ़ा दिया, मतलब उसकी एनर्जी बढ़ गई, बढ़ गई। मान लो इसकी एनर्जी बढ़ के, एनर्जी बढ़ के कुछ यहां आ गई, इसको मान लो ये एनर्जी आ गई हमारी पी नॉट, ठीक। तो यहां पे, यहां पे पार्टिकल की डिस्टेंस या मॉलिक्यूल की डिस्टेंस चेंज हो रही है, है ना। या तो वो यहां आ सकता है या वो यहां ले सकता है जगह, समझ आ रही है मेरी बात? या तो वो इस पोजीशन पे आ सकता है या इस पोजीशन पे, ऐसा नहीं है। वो एक्चुअली इतना कंप्रेस भी होता है और इतना एक्सपेंड भी होता है, लेकिन नेट क्या होता है, एक्सपेंड ज्यादा होता है। आपको मेरी बात फील आ रही है? नहीं आ रही मेरी बात समझो। जब इसको हीट करते हैं तो क्या आपको दिख, अच्छा चलो यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, जल्दी देखो। ये जो डिस्टेंस है, अगर इसको मैं आर वन बोल दूं बच्चों, और यहाँ की ये डिस्टेंस है ये वाली, इसको मैं are to बोल दूं, तो क्या आपको एक चीज दिख रही है, R two is greater than R one दिख रहा है? R two is greater than R one. हाँ, ये सिमेट्रिक नहीं है। जितना ज्यादा, जितना ज्यादा ये कंप्रेस हो रहा है उससे कई ज्यादा ये एक्सपेंड हो रहा है। अरे मेरे को दो मीटर से, मेरे को पांच मीटर पर सेकंड से यहां खींचा जा रहा है और दस से यहां और आठ से यहां खींचा जा रहा है, तो मैं कहां जाऊंगा? अरे यहां जाऊंगा, कितने से? तीन से। यही चीज है, यही चीज है। ये होना तो चाहता है कंप्रेस, लेकिन इसमें नेट जो चेंज आ रहा है वो एक्सपेंशन का आ रहा है, एक्सपेंड होना चाहता है। आया? हाँ। इसका अगर आपसे कोई रीजन पूछे कि ऐसा क्यों हुआ, सीधे बोल देना because of this potential energy and intermolecular distance का जो कर्व आता है उसमें जो नीचे कुआँ बनता है, मतलब ये जो कर्व आ रहा है ये वेल बनता है, वो एसिमेट्रिक होता है। सिमेट्रिक नहीं, एसिमेट्रिक मतलब नॉट सिमेट्रिकल, ऐसे बोल दो, ये सिमेट्रिकल नहीं होता है। This is the reason for thermal expansion. समझ आया thermal expansion क्या होता है? बच्चे सोच रहे थे सर आप लीनियर एक्सपेंशन पढ़ाएंगे, है ना, फिर उसके बाद एरिया पे आएंगे, वॉल्यूम पे आएंगे। अरे समझो चीजों को, एक्सपेंशन क्यों हुआ ये समझो सबसे पहले, फील आनी चाहिए। आया तो अब, अब पटाख से अगर कोई भी पूछे आपसे सीधे बोल देना भाई thermal expansion क्यों होता है, दोस्तों से जाके पूछना, उनसे बोलना पता भाई thermal expansion क्यों होता है, बोल। वो कहेगा अरे हीट देंगे एक्सपेंड करेगा ना, आप उसे ये एक्सप्लेन करना पोटेंशियल एनर्जी और इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस के बीच में जो ग्राफ आता है ना, उसमें जो वेल होता है वो सिमेट्रिक नहीं होता है, इसलिए एक्सपेंशन ज्यादा होता है as compare to compression, expansion ज्यादा होता है एज कंपेयर टू कंप्रेशन, तो नेट क्या होता है, एक्सपेंशन। आया फील? चलो आगे बढ़ते हैं अपन, अगला टॉपिक आ गया हमारा, इसके अंदर टाइप्स पढ़ेंगे। कौन सा आ गया सबसे पहले? Linear expansion. लीनियर एक्सपेंशन की हम बात करें बच्चों तो मान लीजिए एक मेरे पास रॉड है, पतली सी रॉड है, पतली सी, आपको दिखाने के लिए बनाया ये, ठीक। इसकी लेंथ है एल, कैपिटल एल, और इसका इस टाइम पे टेम्परेचर टी है, ठीक। मैंने क्या किया बच्चों, इस रॉड को हीट कर दिया, हीट कर दिया, एनर्जी बढ़ गई, तो क्या होगा, टेम्परेचर चेंज होगा। कितना चेंज हो गया, डेल्टा टी चेंज कर दिया हीट करके, ठीक। तो इसकी लेंथ कुछ ना कुछ बढ़ जाएगी।
ठीक है, कुछ ना कुछ लेंथ बढ़ जाएगी, मान लो थोड़ी सी बढ़ गई, ये मान लो, ठीक, ये एल थी और ये डेल्टा एल चेंज हो गई, ठीक। चेंज कितना हुआ, L plus delta L minus L कितना होगा, डेल्टा एल। चलिए, तो हमने क्या देखा, हमने क्या देखा जब हमने हीट दी और इसकी चेंजेस जो आए, तो हमने ये देखा कि डेल्टा एल जो चेंज इन लेंथ है वो प्रोपोर्शनल है चेंज इन टेम्परेचर के, वो भी कैसे, लीनियरली, लीनियरली कोई पावर पे नहीं है, ऐसा नहीं है कि delta L proportional to delta T की पावर फोर फाइव, नहीं, लीनियर नहीं देखा गया, लीनियरली, लीनियरली है। चलो, और एक चीज और देखी गई कि डेल्टा एल जो है वो प्रोपोर्शनल है हमारे एल के। ये दोनों चीजें नोट की गई, बट इसको कहाँ से प्रूफ करोगे यार, ये तो नोट की गई ना, हमने हीट किया देखा जितना ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ाते हैं ना उतनी ज़्यादा लेंथ बढ़ती जा रही है, लीनियर बढ़ रही थी। ये डेल्टा टी बहुत छोटा है, इतना बड़ा नहीं है, बहुत छोटा, बहुत छोटे चेंज की बात करते हैं अपन लोग जब भी डेल्टा टी की बात करते हैं, ठीक। चलो, तो यहां से हमें क्या पता लग रहा है बच्चों कि डेल्टा एल जो है हमारा वो प्रोपोर्शनल है एल डेल्टा टी के, और जब हमने प्रोपोर्शनैलिटी हटाई तो हमें क्या मिलता है, delta L is equals to L alpha delta T. यहाँ पे एक नई टर्म आई है बच्चों जो कि है अल्फा, इसको बोलते हैं बच्चों कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपांशन। ये तो इसको बोला जाता है, इसका फील बताओ मेरे को कि ये होता क्या है अल्फा, ठीक है, बता देते हैं, कौन सी बड़ी बात है सर, हम हम नहीं बताएंगे कौन बताएगा। आओ लो, अल्फा क्या है मैं लिख देता हूं फिर से, delta L whole upon L delta T. बोलो बिल्कुल सही लिखा मैंने, सही लिखा। मान लीजिए कि इसकी लेंथ है वन मीटर, मतलब L equals to one metre मान लिया है। Let let L equals to one metre and delta T is equals to one degree Celsius. तो मैं क्या लिखूंगा यहां देखिए अब, तो मैं यहां पे क्या लिखने वाला हूं, अल्फा क्या होगा फिर, increase, increase in length per unit length, per unit length, per unit rise in temperature. बोलो फील आ रहा है, अब फील आ रहा है? अरे अभी भी नहीं आया तो रुको, अब मैं देता हूं आपको फील। फील ही तो है भाई फिजिक्स, आओ फील लो। ये बोल रहा है अगर अगर मेरे ये मेटल है, मान लो मेटल की एक रॉड है, मेटल की एक रॉड है, मेटल की रॉड है, उसकी लेंथ है वन मीटर, उसका चेंज इन टेम्परेचर है हमारा वन डिग्री सेल्सियस। तो ये बोलता है कि एक मीटर की, एक मीटर की मेटल की रॉड या कुछ भी एक मीटर का हो, है ना, उसको अगर हम एक डिग्री सेल्सियस या एक यूनिट टेम्परेचर देते हैं या इतना टेम्परेचर उसका चेंज करते हैं तो उसमें जो चेंजेस होते हैं लेंथ में वो अल्फा होता है। आया फील? और अच्छे से आएगा, देखो मैं फील दिला के मानूँगा बच्चों आपको। देखो अल्फा जो होता है हमारा, अगर स्टील की बात करें, अल्फा स्टील का होता है 1.2 point two into ten की पावर माइनस फाइव। कुछ गलत लिखा हो बच्चों तो माफ कर देना, राइट, 1.2, हाँ सही है, डिग्री सेल्सियस इनवर्स। और अगर कॉपर की बात करें तो कितना होता है, इससे 0.5 ज़्यादा होता है। मेरा याद रखने का तरीका है बच्चों, 1.5 ज़्यादा सेवन, टेन की power minus five degree Celsius inverse, ठीक। अब सुनो इसका मीनिंग समझो। अगर स्टील की एक मीटर की रॉड है, उस एक मीटर की रॉड को अगर मैं एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर चेंज करूं या एक यूनिट टेम्परेचर चेंज करूं, एक यूनिट टेम्परेचर, केल्विन भी हो सकता है, फ़ारेनहाइट, कुछ भी ले लो, तो एक मीटर की स्टील की रॉड को एक डिग्री या एक केल्विन या एक फ़ारेनहाइट कुछ भी यूनिट टेम्परेचर की चेंज करूं तो इतनी इतनी लेंथ में चेंज आता है। कितना? 1.2 पॉइंट टू इंटू टेन की पावर माइनस फाइव। आया फील? आया अल्फा का? बिल्कुल आया बढ़िया तरीके से। चलो आगे बढ़ते हैं, यही तो चाहते हैं हम, आपको फील आता रहे। आ जाओ बच्चों वॉल्यूम एक्सपांशन पे आ जाते हैं कि वॉल्यूम एक्सपांशन हमसे क्या बोलता है। अभी हमने लीनियर देखा, अब हमें वॉल्यूमेट्रिक एक्सपांशन देखना है, ठीक। वॉल्यूमेट्रिक एक्सपांशन की हम बात करेंगे तो मान लीजिए, हम मान लेते हैं एक हमारे पास क्यूब है। देखो मैं छोटा सा क्यूब बना रहा हूँ आपके लिए, ज़्यादा बड़ा बनाऊंगा तो आप उठा के लेके भाग जाओगे, बोलोगे सर आपने क्यूब बहुत अच्छा बना दिया, उठा के भाग रहे हैं, है ना। ऐसा थोड़ी होता, पिटाई पड़ेगी। पढ़ा रहा हूँ फिर पीटूंगा। अरे मजाक कर रहे हैं, आओ जा क्लास देखते हैं। चलो मान लो एक क्यूब है हमारे पास, ये हमने क्यूब मान रखा है बच्चों, क्यूब है हमारा, इसकी लेंथ है, इसकी साइड की लेंथ है एल और इसका वॉल्यूम we है, ठीक है। चलो इसको मैंने क्या किया, हीट किया, वही सेम प्रोसेस, हीट कर दो, और इसका टेम्परेचर चेंज कितना हो गया, डेल्टा टी, ठीक। तो कुछ ना कुछ एक्सपेंड हो गया होगा, और इसका वॉल्यूम में चेंज कितना हो गया, we plus delta V, इसका वॉल्यूम हो गया होगा, चेंज कितना है dV, ठीक है, और टेम्परेचर कितना हुआ, डेल्टा वी। चलो बढ़िया, इसको अपन कितना चेंज कर सकते हैं टेम्परेचर, पहले ये देख लो, वो देख लो, ज्यादा नहीं करेंगे अपन, कितना करेंगे, टी जो कि है हमारा छोटा रहेगा हमारा कितना, 200, 200 केल्विन से कम ही रखेंगे अपन। क्यों रखा, कैसे किया, वो मैं आपको बताता हूँ। मेरा कहने का मतलब है इसमें जो चेंज कर रहे हैं अपन टेम्परेचर का, हीट दे रहे हैं, तो इतनी भी हीट नहीं देंगे कि 200 केल्विन से ऊपर निकल जाए टेम्परेचर, फिर उस टाइम प्रॉपर्टीज चेंज हो जाती हैं, और कैसे होती है मैं आपको बताता हूँ, ठीक। तो मतलब है हम 200 केल्विन से कम का अगर टेम्परेचर चेंज रखेंगे तो इसमें जो चेंजेस देखे गए वो तो क्या देखे गए कि हमारा डेल्टा we जो चेंज इन वॉल्यूम है वो हमारा डेल्टा टी से लीनियरली डिपेंडेंट है, ठीक है, और एक डेल्टा we हमारा वॉल्यूम के प्रोपोर्शनल है।
तो यहां से हमें क्या पता लगता है, therefore, therefore, therefore delta V is proportional to V delta T. तो डेल्टा वी क्या हो जाएगा हमारा, equals to V gamma delta T. यहां पर गामा की जो वैल्यू है, गामा क्या है हमारा, कोफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम एक्सपेंशन, ठीक। इसकी भी वही बात कर लोगे, कैसे बात करोगे, delta V upon V upon delta T gamma होगा। अरे गामा क्या होगा यहां से, delta V upon V delta T. तो यहां से आपको पता लग रहा है। अब इसके लिए भी वही चीज बोल सकते हो कि एक मीटर क्यूब, एक मीटर क्यूब का अगर मैं, एक मीटर क्यूब का अगर मैं एक क्यूब लेता हूं, ठीक है, वॉल्यूम अगर मेरा एक मीटर क्यूब है, उसका टेम्परेचर एक यूनिट बढ़ाने के लिए जो वॉल्यूम में चेंज आता है वो क्या होता है, गामा होता है, ठीक। चलो अब मैंने, मेरी बात सुनो, मैंने यहां ये बोला था ना T is less than 200 के, ऐसा क्यों बोला? देखो बच्चों, गामा जो होता है ना वो हमेशा लीनियरली डिपेंडेंट नहीं होता है, हमेशा लीनियरली डिपेंडेंट नहीं होता है। और मैंने ऐसा क्यों बोला है, इधर है उसका रीजन। जब गामा और टी का ग्राफ बनाया गया, टेम्परेचर और गामा का, तो बच्चों वो ग्राफ कुछ इस तरीके का आया। बोलो बच्चों कैसा, ऐसा, ठीक, ऐसा ग्राफ आया। चलो तो यहां पे हमने क्या देखा, ऐसा जो ग्राफ आया तो मान लो यहां तक जो वैल्यू थी, ये भी येलो है, आओ, यहां तक जो वैल्यू थी यहां, इसको हमने नोट किया कितना, मान लो 200 के, और यहां जो वैल्यू आई वो आई 500 के। तो हमने देखा कि लेस देन 200 के है तो हमारा गामा जो है वो प्रोपोर्शनल आ रहा है हमारा किसके, टी के। देखो, और इसके ऊपर की जब बात करते हैं तो वो कुछ ना कुछ कांस्टेंट होता चला जाता है ना, चेंजेस आ जाते हैं। इसलिए हमने बोला कि इसकी वैल्यू टू के, टू हंड्रेड के से कम रखेंगे, है ना। चलो एक चीज और बच्चों, गामा जब पता है हमें टेम्परेचर पे डिपेंड कर रहा है, देखो डिपेंड कर रहा है, यहाँ पे क्या बोलेंगे, ये depend upon, depends upon temperature. तो अगर आपको क्वेश्चन में कभी ऐसे दे दे, कैसे दे दे, इधर देखो या इधर देखो आओ, कैसे दे दे, मान लो उसने बोल दिया गामा हमारा चेंज हो रहा है टी की पावर फोर प्लस टू टी की पावर स्क्वायर, ऐसे करके ये कुछ रिलेशन दिया है गामा और टेम्परेचर का, और आपसे पूछा अब बताओ चेंज इन वॉल्यूम, तो मैं क्या इसको ये लिख सकता हूं dV equals to V gamma D T, dV is equals to V gamma D T. यार चेंज है चेंज, अब मैं छोटा सा चेंज कर रहा हूं तो dV लिख दिया। यहां पर अब गामा की वैल्यू पटक देना, dV equals to V, gamma की वैल्यू क्या लिख दोगे, T की power four plus two T square D T. दोनों तरफ इंटीग्रेट कर देना, जो भी लिमिट दी हो वो लिमिट लगा देना, बोलो कर लोगे, इजी इंटीग्रेशन है। अब तो मैथ्स का पार्ट आ गया, आ जाओ, है ना। तो कुछ भी ऐसा रिलेशन आपको दे सकता है वो। चलो अब हम बात करते हैं एरिया एक्सपांशन की बच्चों। एरिया एक्सपांशन में भी वही सेम चीज़ होगी, है ना। मैं आपको बता देता हूँ, मान लो ऐसी मेरे पास एक प्लेट है, राइट, जिसकी लेंथ दी हुई है एल और एरिया ए है, इसको भी मैंने हीट किया, राइट। हीट करेंगे तो change in temperature delta T हो जाएगा, राइट। तो कुछ ना कुछ चेंज क्या होगा एरिया में, मान लो A A plus delta A हो गया एरिया, एक चेंज कितने का आया, डेल्टा ए के आया। तो यहाँ भी हमने वही सेम चीज़ देखी कि डेल्टा ए है वो प्रोपोर्शनल आएगा हमारा किसके, डेल्टा टी के, और डेल्टा ए जो है वो प्रोपोर्शनल आएगा हमारा ए के। तो यहाँ से हमारा नेट प्रोपोर्शनैलिटी कितनी आ रही है, ए डेल्टा टी। प्रोपोर्शनैलिटी हटाने के लिए हमने एक कांस्टेंट लगाया जो कि क्या आया, ए बीटा डेल्टा टी। और यहाँ से बीटा को क्या बोलेंगे, coefficient of area expansion, coefficient of coefficient of area expansion. ठीक, बोलो समझ आया? हमने तीनों टाइप के एक्सपांशन को हमने देख लिया, और इसके ऊपर कोई भी क्वेश्चन आएगा आप कर सकते हो, है ना। गामा का मैंने बताया आपको कि वो टेम्परेचर पे डिपेंड कर रहा है, इसलिए वो कर भी सकते हैं ऐसे, राइट। चलो अब हम क्या बात करने वाले हैं बच्चों, इन तीनों के बीच के रिलेशन की। काफी बच्चों को पता होगा, मैं आपको बता देता हूं पहले डायरेक्टली कि रिलेशन क्या होता है। हमें पता है gamma is equals to three alpha भी होता है, और एक चीज पता है beta equals to two alpha होता है, beta equals to two alpha, beta equals to two alpha. ठीक, ये हमारे इसके रिलेशन होते हैं। ये आए कैसे उसको हम देख लेते हैं, बात कर लेते हैं, इनके रिलेशन की बात कर लेते हैं, राइट। और ये सही भी है, ये रिलेशन सही भी है। कैसे सही है अभी बताते हैं। देखो जैसे इसकी जो अल्फा की वैल्यू है, हमने अभी स्टील की बात करी थी, कितनी होती है, 1.2 point two into ten की power minus five degree centigrade inverse, यही होती है डिग्री सेंटीग्रेड इनवर्स। हाँ सर यही होती है। तो इसकी जो गामा की वैल्यू आ रही है ना, इसकी गामा की, किसकी, स्टील के गामा की जो वैल्यू आती है ना, वो कुछ 3.6 point six into ten की power minus five degree centigrade minus one आती है। प्रूफ हो रहा है, थ्री टाइम्स है, gamma is three times of alpha, we are proving it, right. यहाँ पे भी देख लो, आ जाओ। तो मैं अगर बात करूं, अगर gamma equals to three alpha निकालना है तो मैं मान लेता हूं एक मेरे पास क्यूब है, ठीक है, ये रहा मेरा क्यूब, ठीक, क्यूब है, इस क्यूब में मुझे लेंथ दे रखी है इसकी एल और इसका वॉल्यूम we दे रखा है। मैंने इसे हीट कर दिया, हीट दी इसकी तो इसका change in temperature delta T किया, कोई बात नहीं, ठीक है। या मैंने छोटा सा टेम्परेचर चेंज किया, ठीक है, कितना किया, छोटा सा, कितना, डी टी कर दो। <coughs> सॉरी, थोड़ी तबीयत भी डाउन है, कोई दिक्कत नहीं है, चलो डी टी किया थोड़ा सा चेंज। चलो तो यहां पे मैं क्या बोलूंगा, यहां पे मैं क्या बोलूंगा कि देखो क्या हुआ होगा जब हीट किया होगा, कुछ ना कुछ लेंथ में भी चेंज आया होगा हल्का सा, एल की डेल डी एल चेंज हो गया होगा, है ना, और ये D L D L D L D L पूरे क्यूब का ये डी एल ये डी एल ये डी एल ये डी एल ये डी एल, है ना, सारे चेंज करके वॉल्यूम में चेंज आ गया, कितना डी वी आ गया होगा। तो चेंज इन लेंथ कितना आया डी एल, और चेंज इन वॉल्यूम कितना हुआ डी वी, और टेम्परेचर में चेंज कितना है डी टी। इसको भी छोटा चेंज बोल देते हैं, कौन सा, डी वी और डी एल, कौन सी बड़ी बात है लो, ठीक। चलो तो हमने क्या देखा था, डेल्टा एल इक्वल्स टू, यहां क्या देखा था, delta L equals to L alpha delta T, बहुत सही। और डेल्टा we क्या आया था हमारा, क्या आया था बच्चों, वी गामा डेल्टा टी। बोलो यहां मैं उस चीज को लगा सकता हूं, तो यहां से मैं क्या बोल सकता हूं कि dV is equals to V gamma D T, बोलो सही बात है, ठीक है। और डीएल क्या, dL is equals to L alpha D T, बोलो सही है ये दोनों इक्वेशन, बिल्कुल सही है। एक चीज और पता लगी मुझे, क्या sir, volume equals to L cube होता है क्यूब का, बिल्कुल सही बेटा। अगर मैं दोनों साइड डिफरेंशिएट कर दूं तो dV equals to three L square dL आ जाएगा, बहुत सही है सर। क्या मैं dV की जगह ये इसकी वैल्यू रख दूं, रख दो, V gamma D T is equals to three L square, और dl की जगह इसको रख दूं, रख दो sir, L alpha D T, ठीक। क्या इस वॉल्यूम की जगह मैं एल क्यूब लिख दूं, लिख दो सर, आपकी मर्जी, आपके हाथ में पेन, आपका बोर्ड, आपका कलर, हम कौन होते हैं बोलने वाले। <laughs> अरे यार कोई ना कोई ना, जैसा आप बोलते जा रहे हो वैसे ही कर रहा हूँ। देखो आप ही ने बोला अभी एल क्यूब रखने का, मैंने रखा, मैं नहीं रखता, नहीं तो आप ही बोल रहे हो, मैं नहीं बोल रहा हूँ। आ जाओ, तो क्या मैं इसको कैंसिल आउट कर दूं? देखो आप ही बोल रहे हो हाँ कर दो, तभी मैंने कैंसिल किया, नहीं तो मैं कर भी नहीं रहा था। देखो ये एल क्यूब, ये एल स्क्वायर और एल, सही है। क्या दिख रहा है मेरे को? तो यही दिख रहा है बच्चों, gamma is equals to three alpha. बोलो क्लियर हुआ? क्लियर हुआ कैसे आया? बिल्कुल तरीके से, बहुत बढ़िया। यहाँ पे जल्दी से एक बार और देखेंगे। यहाँ पर अगर मैं एरिया एक्सपेंशन की बात करता बच्चों, अगर एरिया एक्सपेंशन की बात करता तो वो भी कुछ लेंथ एल बोल देता हूँ, इसकी भी लेंथ एल है, ठीक है, मान लो दोनों साइड की, इसका एरिया ए है, इसको ही मैंने हीट कर दूंगा, राइट। हीट करने के बाद इसमें क्या होगा, इसमें भी change of temperature D T मान लो, तो एरिया हमारा D A change, D A change हो जाएगा और हमारी लेंथ कितनी, डी एल चेंज हो जाएगी। आया समझ में? यहां पर भी सेम प्रोसेस चला देना। कैसे करोगे, कैसे करोगे? देखो एरिया क्या होता है, एल स्क्वायर, D A is equal to two L D L. D A क्या होता है बताओ? ए बीटा डी टी होता है। अब ये मत बोलना ये कैसे आया, यही चीजें तो कर रहा हूं मैं। टू एल, इसको क्या लिख दूं, एल अल्फा डी टी, ठीक है। एरिया को क्या लिख दूं, L square beta D T is equal to two L square alpha D T. क्या मैं डी टी से डी टी कैंसिल कर दूं? देखो आप ही बोल रहे हो, नहीं तो मैं कैंसिल नहीं करता, ठीक है। तो बीटा इक्वल्स टू आ गया टू अल्फा। क्या बोलो, कुछ गलत बोला मैंने? क्या रिलेशन निकल के आ गए दोनों के? और ये प्रूफ भी हुआ बच्चों, ये गलत नहीं है, प्रूफ हुआ। देखो यहाँ पे ऐसी अगर आप कॉपर की बात करोगे तो अल्फा कॉपर का कितना होता है? कॉपर का अल्फा होता है 1.7 पॉइंट सेवन इंटू टेन की power minus five degree centigrade inverse. और यही अगर आप गामा देखोगे ना कॉपर का, वो पता है कितना आता है? वो भी इसका ही ट्रिपल आता है। कितना होगा ट्रिपल? कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो, हाँ थ्री थ्री, हाँ फाइव पॉइंट वन, आ जाओ, माइनस फाइव डिग्री इनवर्स, ये होता है। ये प्रूफ हुआ, ये रियलिटी है। समझ आ रहा है? क्लियर हो रही है चीजें बिल्कुल मजेदार, आराम आराम से, कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कोई भी दिक्कत हो रही है जिसको बहुत आराम से समझ आ रहा है, मैं स्लो लग रहा हूँ, स्पीड बढ़ा दीजिए, पॉइंट फाइव की स्पीड से देखिए, बड़ा मजा आएगा। और जिसको भी नहीं लग रहा है कि हमें स्लो स्लो समझने की ज़रूरत है, तो बच्चों मैं स्लो ही पढ़ा रहा हूँ आपके लिए। आप क्या चाहते हो कि बिल्कुल ऐसे पढ़ाऊँ, गामा इक्वल्स टू थ्री अल्फा? <laughs> मज़ा नहीं आएगा यार। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, चलो लो भाई एक टॉपिक और आया, और ये एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है। कौन सा? एनॉमलस बिहेवियर या एनॉमलस एक्सपेंशन ऑफ वाटर, पानी का एनॉमलस एक्सपेंशन। अब पानी भैया आप ऐसा क्यों करती हो, हमको ये बताइए। डोरेमोन डोरेमोन, मैंने सिमशन को और डोरेमोन को मिला दिया और आप लोग फर्क भी नहीं समझ पाए। चलो, अरे सिमशन करता है जी, समझ आया, <laughs> डोरेमोन नहीं करता है। आ जाओ, चलो एनॉमलस एक्सपेंशन ऑफ वाटर। बच्चों जब हमने वाटर की बात करी, वाटर के एक्सपेंशन की बात करी कि जब वाटर को हीट करते हैं या वाटर के टेम्परेचर को कम या ज़्यादा करते हैं, है ना, हीट देते हैं या निकालते हैं, जो भी करते हैं, तो उसमें कैसा बिहेवियर होता है उसकी हम बात करते हैं। तो आओ यहाँ बात करते हैं अपन उसकी बिहेवियर की। ये देखो मैंने यहाँ एक ग्राफ बनाने वाला हूँ, किसका? वॉल्यूम का। ये क्या है मेरा वॉल्यूम, ठीक, और ये क्या है मेरा टेम्परेचर टी, ठीक है। चलो आ जाओ, अब मैंने क्या किया, यहाँ पे दो पॉइंट लेता हूं मैं, पहले एक ये ले लिया फोर, और मैं चलो पॉइंट अभी लगाते हैं, नहीं तो हमारा ग्राफ अच्छा नहीं आएगा। आ जाओ, ऐसा कुछ ठीक है, ये जो पॉइंट था ये हमारा 4 डिग्री सेंटीग्रेड और इस पॉइंट को हम मान लेते हैं 10 डिग्री सेंटीग्रेड। देखो अब मुझे एक चीज बताओ, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता है बॉडी या मटेरियल एक्सपेंड होती है। अभी जब से हम वही कर रहे हैं, कोई बात नहीं, तो सर एक्सपेंड ही तो हो रही है, आप क्या देख रहे हो? अरे हाँ हाँ भाई सुनो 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 सुनो, 4 डिग्री से आगे जा रहे हैं तो एक्सपेंड हो रहा है, देखो बढ़ता जा रहा है, वॉल्यूम बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। अब उल्टा आओ, अगर टेम्परेचर बढ़ाने से वॉल्यूम बढ़ता है तो टेम्परेचर कम होने से वॉल्यूम कम भी होना चाहिए, बिल्कुल सही है। तो 10 डिग्री से आओ, जैसी कम बढ़ रहा है तो एक्सपेंड हो रहा है, बिल्कुल सही है, यही होता है thermal expansion. और जैसे हीट कम करेंगे तो वॉल्यूम एक कम भी तो होना चाहिए, बिल्कुल। अगर 10 डिग्री सेंटीग्रेड पे वाटर है तो ये कम हो रहा है, जैसे जैसे टेम्परेचर कम आते जा रहे हैं, देखो कम होता जा रहा है, वॉल्यूम कम होता जा रहा है, देखो जैसे जैसे आगे आ रहा है वॉल्यूम कम हो रहा है। जैसे ही 4 डिग्री सेंटीग्रेड पे आते हैं और उसके आगे की हम बात करते हैं तो हमने ये देखा कि ये ग्राफ कुछ ऐसा आता है, है ना, एग्जैक्टली या कोनिकल नहीं होता, ऐसा कुछ आता है, ठीक है, समझ गए? हाँ, तो इसका मतलब अरे बाप रे, मतलब टेम्परेचर कम हो रहा है तो वॉल्यूम बढ़ने लग गया। अरे बाप रे, ये पानी है क्या है, भूत भुलैया या भूल भुलैया क्या है, ये समझ ही नहीं आ रहा है। आप, आप समझो बात को, ठीक है। तो ये किस चीज़ की बात चल रही है बच्चों? वाटर की बात चल रही है। ये हमारा वाटर ने एक ऐसा बिहेवियर दिया, देखो बहुत अलग बिहेवियर है कि नहीं, है ना। चीज़ों को हीट दो तो एक्सपेंड करते हैं, कम करो तो वो कंप्रेस करते हैं। हमारे वाटर को टेम्परेचर कम कर रहे हैं तो और एक्सपेंड हो रहा है भैया, है ना, इसी वजह से इसका नाम पड़ा है अनामलस। ठीक, चलो ऐसा क्यों किया, ऐसा क्यों हुआ भाई? उसकी प्रॉपर्टी है, करता है एक्सपेंड वो, समझ आया? चलो आओ इधर एक चीज़ समझाते हैं आपको। कभी आपने देखा होगा जैसे कोल्ड कंट्रीज है, ठंडी ठंडी बर्फीली जगह, नॉर्थ पोल साइड मान सकते हैं, हाँ ठीक है, गलत बोल रहा हूँ तो कोई बात नहीं। चलो तो वहां पर आपने एक वाटर पाइप्स देखे होंगे ना, पानी के अंदर एक पाइप होता है, मान लो ये पाइप है और इसमें वाटर फ्लो कर रहा है, ठीक है, ऐसे वाटर फ्लो कर रहा है, ये देखो वाटर फ्लो कर रहा है। तो क्या होता है ना बच्चों, जब तक इसका टेम्परेचर 4 डिग्री सेंटीग्रेड है तब तक तो ये नॉर्मल कंप्रेस होता जाता है, है ना। जैसे जैसे टेम्परेचर कम होता जाता है कोल्ड कंट्रीज में तो वो कम होता जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जैसे 4 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे जाता है, temperature less than 4 degree centigrade से नीचे जाता है, सेल्सियस से नीचे जाता है, वाटर एक्सपेंड होना चालू हो जाता है। जैसे ही कम आ रहा है वाटर एक्सपेंड होना चालू हो जाता है। मान लो यहाँ का टेम्परेचर कुछ 2 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है, 2 डिग्री सेल्सियस है यहाँ का।
ये टू डिग्री सेल्सियस। तो ये एक्सपेंड होने लगता है, बढ़ गया, देखो वॉल्यूम बढ़ गया, और यहाँ का वॉल्यूम देखो कम था, टेम्परेचर कम हुआ, बढ़ गया, समझ आ रहा है। तो ये क्या होता है, पाइप फट जाता है, कम हो रहा है, कम हो रहा है, कम हो रहा है, फिर एक टेम्परेचर आया, बढ़ने लगा, बढ़ने लगा, बढ़ने लगा, वॉल्यूम बढ़ गया यार वाटर का, तो एक्सपेंड कर जाती हैं चीज़ें, है ना। <coughs> इसका बड़ा बहुत अच्छा एग्जाम्पल है बच्चों, ये एग्जाम्पल देखो आप लोग, जैसे कुआं होता है, कुआं, या फिर हम लेक की बात कर लें किसी की भी, तो मान लो ये हमारी एक लेक है, ठीक, और इसमें पूरे में पानी भरा हुआ है, राइट, पूरे में पानी भरा हुआ है। मैं आपको इसकी सरफेस पे पानी दिखा रहा हूँ, आप पूरे पे मान लीजिए, ठीक है, कि पूरे में पानी भरा हुआ है, ऐसे ऐसे, ठीक, समझ गए आप, पूरे में पानी भरा हुआ है, ठीक। चलो आप मुझे एक चीज बताइए, ये पूरे में पानी भरा हुआ है, ठीक है। चलो अब इसमें मान लो अभी हमारी बात है टेन डिग्री सेंटीग्रेड की है, ठीक है, टेन डिग्री सेंटीग्रेड पर है। चलो तो पूरे पानी का टेम्परेचर टेन डिग्री सेंटीग्रेड होगा, ठीक है सर, टेन डिग्री सेल्सियस होगा पूरे पानी का। <coughs> सॉरी बच्चों, हाँ, तो पूरे का टेन डिग्री सेल्सियस होगा, चलो बढ़िया बात है। अब जैसे ही मान लो एक डिग्री सेंटीग्रेड कम होता है, मान लो अब नाइन डिग्री सेंटीग्रेड की अगर मैं बात करूं, नाइन डिग्री सेंटीग्रेड की अगर मैं बात करूं तो मैं क्या बोलूंगा, मैं क्या बोलूंगा ये बताओ। यहां से हम पहले इसको हटा दें, आधे बच्चे पागल हो गए होंगे, ठीक है। चलो तो मैं यहां क्या बोलूंगा, मानो मानो इसके अंदर पानी भरा हुआ है, पूरे में पानी भरा हुआ है, ठीक है, ये फुल है, पानी से फुल है। तो अगर मैं नाइन डिग्री सेंटीग्रेड की बात करूंगा, नाइन डिग्री सेंटीग्रेड, आ जाओ, अभी मेरा टेन था, ठीक है, जैसे ही मैंने एक डिग्री सेंटीग्रेड की कम की बात करी तो क्या होगा बताओ, ऊपर वाली लेयर कांटेक्ट में है, ऊपर वाली लेयर कांटेक्ट में है, किसके कांटेक्ट में है, सरफेस के कांटेक्ट में है ना, एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में, और ये तो अंदर का पानी है, ठीक है। सबसे पहले कांटेक्ट में कौन आएगा टेम्परेचर के, मतलब एनवायरनमेंट के, ये वाली पहली लेयर आएगी पानी की, ये पूरा भरा हुआ है, ठीक है, पहली लेयर आएगी। चलो तो उसका क्या होगा, टेम्परेचर कम होगा, दस से नौ हो रहा है, अब देखो दस से नौ हो रहा है तो वॉल्यूम क्या हो रहा है, कम हो रहा है। ये देखो दस से अगर नौ होगा तो वॉल्यूम कम होगा। एक चीज बताओ, density equals to mass upon volume होता है, मास तो कांस्टेंट रहेगा, जितना भी इसका पानी है उतना तो रहेगा, तो density inversely proportional to volume है, बिल्कुल है सर। तो क्या यहां से मैं ये बोल सकता हूं जैसे ही दस से नौ डिग्री सेल्सियस होगा इसका वॉल्यूम कम होगा, वॉल्यूम कम होगा तो तो डेंसिटी बढ़ जाएगी, और डेंसिटी बढ़ जाएगी मतलब भारी हो जाएगा वो पानी। तो ये पहली लेयर का जो पानी होता है ना वो भारी हो जाता है जैसे जैसे टेम्परेचर कम हो रहा है, तो ये वाली लेयर नीचे आ जाएगी, सबसे नीचे आ गई। अब इसके ऊपर जो लेयर होगी उसका टेम्परेचर नौ होगा, फिर वो क्या करेगी, वो और नीचे आ जाएगी, नीचे आती जाएंगी, आती जाएंगी, आती जाएंगी, आती जाएंगी, ऐसे पानी की पूरी लेयर्स का टेम्परेचर 9 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा, है ना। ऐसे होता रहेगा, 8 भी होगा, 7 भी होगा, 6 भी होगा, 5 भी होगा, 4 भी होगा। अब सुनो <coughs> सॉरी, अब सुनो, अब है इंपॉर्टेंट बात। मान लो इस लेयर का टेम्परेचर हो गया है अभी 4 डिग्री सेल्सियस पूरे इसका लेक का, ठीक। चलो अब इसके बाद क्या होगा सुनो, जैसे 4 डिग्री सेल्सियस हुआ और टेम्परेचर थोड़ा और कम होगा ना, थोड़ा और कम होगा, तो देखो क्या हो रहा है। आप सुनो, अभी वॉल्यूम इतना है, ये वॉल्यूम है, और जैसे ही थोड़ा चेंज हुआ, मान लो यहां चेंज हुआ, देखो वॉल्यूम बढ़ गया बच्चों, वॉल्यूम बढ़ गया, वॉल्यूम बढ़ गया, इसका मतलब वॉल्यूम बढ़ गया, इसका मतलब जल्दी बोलो जल्दी बोलो, वॉल्यूम बढ़ गया तो डेंसिटी कम हो जाएगी, मतलब लिक्विड की सरफेस की लेयर हल्की हो गई और लेयर के कंपैरिजन में हल्की हो गई। सबका टेम्परेचर तो अभी 4 ही है और इसका थोड़ा सा कम हुआ, कम हुआ तो मतलब वॉल्यूम बढ़ गया। क्यों? अनोमलस एक्सपेंशन होता है इसका, ये कम हो गया, टेम्परेचर कम हुआ, वॉल्यूम बढ़ गया, वॉल्यूम कम हो गया तो डेंसिटी कम हो गई, और डेंसिटी कम हो गई तो हल्का हो गया। क्या ये नीचे जाएगा? बिल्कुल नहीं जाएगी, वो लेयर ऊपर की ऊपर ही रह जाएगी। अब क्या होगा, ये हल्की है, ये ऊपर हो गई, अब इसका टेम्परेचर और कम होगा, और कम होगा, और कम होगा, कितना हो जाएगा, 0 तक पहुंच जाएगा। कभी वो लेयर नीचे आएगी? बिल्कुल नहीं आएगी, क्योंकि वो तो सबसे हल्की हो गई। और जैसे ही ये क्रॉस करता है 0 डिग्री सेल्सियस, यहाँ पर आइस बन जाएगी पहली लेयर पर, है ना, आइस बन जाएगी और नीचे पानी पानी रहेगा। फिर आप यहाँ पे बढ़िया से स्लाइड करो, नीचे आराम से मरग-, मगरमच्छ है ना चल रहा होगा, वेट कर रहा होगा कि आइस कब हटेगी और आप नीचे आओ मैं आपको खाऊं, और आप बढ़िया स्लाइड कर रहे होगे। आपको फील आया कि आइस क्यों जमती है और नीचे का पानी पानी क्यों रहता है लिक्विड फॉर्म में, ऊपर आइस क्यों जम जाती है। फील आया, एकदम बढ़िया से फील आया। देखो एक बार और बोल रहा हूँ, जल्दी सुनो। जैसे ही 4 डिग्री सेल्सियस पूरी उसका लेयर का पानी हो गया, सारी लेयर का, अब उसके बाद थोड़ा टेम्परेचर भी अगर कम होगा ना तो वॉल्यूम बढ़ जाता है पहली लेयर का, क्योंकि यही कॉन्टैक्ट में एटमॉस्फेयर तो सबसे पहले यही कॉन्टैक्ट में, बाकी का पानी बाद में कॉन्टैक्ट में आता है, तो इसका वॉल्यूम बढ़ता है। वॉल्यूम बढ़ा तो डेंसिटी कम हो जाएगी, और डेंसिटी कम मतलब हल्का हो गया, ऊपर ही रहेगा। अगर इसकी डेंसिटी कम है पहली लेयर की तो क्या ये नीचे आएगी? नहीं आएगी, ऊपर ही रहेगी। तो और पानी को ऊपर आने का मौका मिल रहा है? नहीं आ रहा, ऊपर वाली ऊपर ही है, बैठी है वहीं पे, और उसका टेम्परेचर कम होता जा रहा है, और होता जाएगा, और होता जाएगा, बर्फ जम जाएगी। ये होता है इसका अनोमलस बिहेवियर। समझ आया? आगे बढ़े, चलो बच्चों बहुत बढ़िया। आज का टॉपिक आ जाता है बाईमेटेलिक स्ट्रिप। इसको बच्चों हम फायर अलार्म में भी यूज करते हैं, काफी बच्चों को पता होगा, जिनको नहीं पता है वो भी लिख सकते हैं। इसको फायर अलार्म में भी यूज करते हैं। होता क्या है, पहले इसको देख लो, आ जाओ। मान लो, मान क्या लो, ऐसे ही होता है। ये मेरे पास ये मेरे पास एक दो मेटल की रॉड है, ये मान लो दो मेटल की रॉड है और दोनों को मैंने यहाँ से हिंज कर रखा है, <coughs> यहाँ से हिंज कर रखा है, यहाँ से ऐसे अच्छे से। हिंज मतलब ये नहीं है कि मैंने उसको मतलब कुछ पेचकस वेचकस कुछ लगा के कर दिया, नहीं, मतलब इनको इतने अच्छे से पाइवेटेड कर दिया, बिल्कुल एकदम चिपका दिया कि ये हिलेंगे नहीं, चाहे इसमें आग लगा दो, कुछ कर दो इनको, ठीक है। ये मेटल की रॉड है, मेटल रॉड, ठीक है, और इसकी हमें लेंथ दे रखी एल, दोनों की एल। इसका हमें अल्फा दे रखा है अल्फा टू और इसका अल्फा दे रखा है अल्फा वन। बोलो सही है। एंड हमें बोल रखा है कि alpha two is greater than alpha one. Sorry बच्चों, थोड़ा गला खराब है आज, थोड़ी डाउन फील कर रहा हूँ, लेकिन एनोमलस एक्सपेंशन ज़रूर कराएंगे, हो गया है अब तो। चलो, alpha two is greater than alpha one हमसे बोला गया है, मतलब अगर इनको हीट कराएंगे तो इसमें जो लेंथ का चेंज होगा वो ज़्यादा होगा as compare to alpha one. Alpha तो यही बोलता है, है ना, जिसका अल्फा ज़्यादा उसका लेंथ का एक्सपेंशन ज़्यादा। मतलब अगर इनको कुछ भी सेम टेम्परेचर पे भी रखेंगे तो इसका एक्सपेंशन ज़्यादा होगा, इसका कम। मान लो मैंने इसे हीट कर दिया, ठीक है, और हीट करके इसका टेम्परेचर कितना डेल्टा टी से चेंज किया, मान लो डेल्टा टी से, तो क्या देखा मैंने कि ये कुछ इस टाइप का शेप आ जाता है इसका, कुछ इस टाइप का शेप। आपको फील आ रहा है, आपको समझ आ रहा है किस टाइप का शेप आ रहा है? ऐसा क्यों हुआ? अरे भाई एक चीज बताओ, अगर यहाँ पे इसको मैंने चिपका रखा है और इसका अल्फा वन है, इसका अल्फा टू है, तो ये ज्यादा एक्सपेंड होना चाहता है, ये कम, तो ऊपर वाला ज्यादा एक्सपेंड होना चाहता है, ये कम, लेकिन दोनों चिपके हुए हैं तो ये इसे एक्सपेंड भी नहीं होने दे रहा। अरे ये जो अल्फा वाला है, ये वाला जो नमूना है अल्फा वन और ये अल्फा टू, अल्फा वन वाला इसे एक्सपेंड भी नहीं होने दे रहा ढंग से। क्यों? क्योंकि ये दोनों चिपके हुए हैं। ये तो कम हुआ, इसको भी, अब इसको तो एक्सपेंड होना था, चाहे तो रोक चाहे नहीं रोक, है ना। करते नहीं एकदम अपन किसी यहाँ जोर लगाते नहीं होता तो वो चीज़ टेढ़ी हो जाती है, अपना हाथ ही टूट जाएगा। वही चीज़ हुई, वो तो पूरा जोर लगाया लेकिन ऐसे सुकड़ गया, सीधे की जगह ऐसा टेढ़ा हो गया। तो ये जो चीज़ बन रही है कुछ ऐसा मेरे को आर्क की तरफ ही ला रहा है। अगर इसको मैं पीछे तक ले जाऊं तो, जिसका एंगल कुछ थीटा मान लेता हूं और यहाँ तक का इसका रेडियस are मान लेता हूँ, और ये जो इनके बीच का गैप है उसको मैं डेल्टा एक्स बोल देता हूँ। बच्चों कोई दिक्कत है? कुछ भी बोल दिया मैंने, चिल है, चलो ठीक है। अब हमसे बात की गई, हमसे पूछा गया है बताओ क्या बताना है, बताओ इनकी रेडियस क्या है, है ना, ऐसा कुछ शेप बन जाता है, राइट। चलो तो आर के बीच में बात कर लेते हैं, आर को फाइंड कर लेते हैं, राइट। तो चलो, तो यहां से मैं क्या बोल सकता हूं, और मान लो इसकी इनिशियल लेंथ एल थी और चेंज होने के बाद, चेंज होने के बाद जो ऊपर वाली में जो चेंज आया वो एल टू आया, इसकी लेंथ चेंज होके एल टू हो गई, या इनके बीच में चेंज आया वो एल टू आया, ठीक है, एल टू चेंज बोल लो। इसकी लेंथ चेंज आया कितना है एल टू, और इसमें चेंज कितना आया एल वन, ठीक। चलो तो मैं क्या ये बोल सकता हूँ कि चेंज इन लेंथ जो हम बोलते थे, चेंज इन लेंथ क्या बोलते थे, डेल्टा एल। इसको क्या बोल रहा हूँ, देखो एल टू के लिए अगर बात करूँ तो change in length equals to initial length L, दोनों की length same, alpha two delta T, बोलो सही है, ठीक है। ऐसी एल वन के लिए भी लिख सकता हूँ, L alpha one delta T, बोलो सही है, बिल्कुल सही है। एक चीज और बोल सकता हूँ, सुनो, आपको ये पता है angle equals to arc upon radius होता है, ये तो पता ही होगा बच्चों, angle equals to arc upon radius होता है, ये क्या होता है, रेडियस होता है। आ जाओ, ठीक। तो क्या यहां से आपको एंगल दिख रहा है, एंगल क्या है, थीटा। अगर मैं ये अल्फा वन वाले की बात करूं तो इसके लिए आर्क क्या है हमारा, जो इसमें चेंज हुआ है क्या है, एल वन, लेंथ चेंज हो गई ना एल वन, चलो ठीक है। अपॉन, अपॉन क्या लिखूंगा, ये क्या आ जाएगा, रेडियस are, ठीक है। चलो सही लिख रहा हूं, हाँ सही है। और दूसरे वाले के लिए क्या लिखूंगा, angle equals to arc, arc कितना L two upon radius R plus delta X. बोलो कुछ गलत लिखा, नहीं लिखा। यहां से हमारा एल वन कितना आ रहा है, आर थीटा, और यहां से एल टू कितना आ रहा है, R plus delta X into theta. बोलो सही लिखा, बिल्कुल सही है। क्या यहां से मैं इनको बराबर रख दूं, देखो दो एल वन की वैल्यू आ रही है, ये वाली और ये वाली, दोनों को इक्वल लिख सकता हूं, लिख दो सर। तो क्या लिखूंगा, देखो R theta equals to L alpha one delta T, बोलो सही है, बिल्कुल सही है। और एल टू के लिए क्या लिखूंगा, देखो एल टू एल टू बराबर, तो R plus delta X into theta is equals to L alpha two delta T, ठीक है। दो इक्वेशन आ गई मेरे पास, एक ये एक ये। क्या करूँ इन दोनों को डिवाइड मार दूं, मार दो सर, आपकी मर्जी, जो आपकी मर्जी करो, डिवाइड कर दो। तो R upon R plus delta X, इसको थीटा, ये थीटा कैंसिल हो जाएगा, फिर भी मैंने लिख दिया L alpha one delta T whole upon L alpha two delta T. क्या सही लिखा मैंने, बिल्कुल सही। डेल्टा टी से डेल्टा टी गया, एल से एल गया, थीटा से थीटा गया। बताओ क्या आएगा, R upon R plus delta X is equals to alpha one upon alpha two. हमसे पूछा गया आर, तो क्या मैं इसको ये लिख दूं, R plus delta X upon R is equals to alpha two upon alpha one. बात तो वही है। चलो तो क्या आ जाएगा, one plus delta X upon R is equals to alpha two upon alpha one.
ठीक, तो ये क्या लिख दूं, delta X upon R is equals to alpha two upon alpha one minus one. तो डेल्टा एक्स अपॉन आर कितना आ जाएगा, alpha two minus alpha one upon alpha one. तो यहाँ से मेरे पास आर की वैल्यू कितनी आ गई, alpha one upon alpha two minus alpha one into delta X. बोलो सही है, समझ आया कैसे आई ये चीज़ क्लियर हुई, ये चीज़ क्लियर हुई आपको? बिल्कुल बढ़िया। चलो ये हमारी बाईमेटेलिक स्ट्रिप है और ये फायर अलार्म में कैसे यूज होती है बच्चों, यहाँ देखो इस टाइप का कुछ सर्किट होता है ऐसा, देखो यहाँ बना के दिखाता हूँ, कोशिश करता हूँ बनाने की। ऐसा मान लो कुछ सर्किट है, ठीक, और यहाँ पर ऐसी एक स्ट्रिप लगी है, कोई बात नहीं। देन यहाँ पर मान लीजिए हमारा ये अलार्म बॉक्स है, इसमें कोई फंक्शन होगा, है ना, कोई भी फंक्शन हो सकता है कैसा भी। यहाँ पे अलार्म बजने का फंक्शन है। एंड ये गई हमारी रॉड, कैसी रॉड, ऐसी, ये देखो ये दिख रही है, ये वाली जो ये रॉड लगाई है ना, ये जो लगाई है ये बाई मेटेलिक स्ट्रिप है। यहाँ पर बाई मेटेलिक स्ट्रिप क्या है, ये है बाई मेटेलिक स्ट्रिप। अब सुनो, जैसे ही हीट आएगा, और ये पूरी चीज मेटल की बनी हुई है बच्चों, मेटल की, यहाँ पे बैटरी ऑलरेडी लगी हुई है जिसकी वोल्टेज भी है, ठीक है, ये भी मेटल का, पूरा जो ये वाइट वाइट बना है सब मेटल का बना है, ये भी मेटल का। अब सुनो होगा क्या, जैसे ही यहाँ पे हीट आएगी तो ये क्या होगा, एक्सपेंड करेगा, और जो कुछ एक्सपेंड करके कैसा एक्सपेंड कर जाएगा, कुछ ऐसा शेप हो जाएगा, ऐसा करके ऐसा, ऐसे करके ऐसे, फील आ रहा है, आ रहा है, हाँ ऐसे कर जाएगा। तो ये इससे टच हो जाएगा, टच हो जाएगा तो सर्किट कंप्लीट हो जाएगा, और सर्किट जब कंप्लीट हो जाएगा तो ये अलार्म बज जाएगा। बोलो फील आया, फील आया, कैसे हो रहा है ये फील आया? हाँ, नहीं आया तो ऐसा कुछ मान लीजिए कि कोई चीज़ है यहाँ पर लगी होगी, है ना, यहाँ लगी हुई है मान लो ऐसे, सर्किट की अगर फील नहीं आ रही तो मान लीजिए कुछ ऐसे एक लगा हुआ है, ठीक, जैसे ही इसमें एक्सपेंशन होगा तो ये चीज़ दूर हो जाएगी, इससे टच में नहीं रहेगी। जब तक टच में अलार्म नहीं बज रहा, और जैसे ही एक्सपेंड हो गई तो ये टच से हट गया, तुरंत अलार्म बज जाएगा, है ना। तो ये हमारे फायर अलार्म में काम आता है। <coughs> चलिए आगे बढ़ते हैं अपन अपने टॉपिक की तरफ। भैया effect on density of liquid, liquid की डेंसिटी पे क्या इफेक्ट पड़ता है इसकी भी बात करनी है हमको। क्यों भाई, पड़ेगा इफेक्ट कि नहीं पड़ेगा लिक्विड की डेंसिटी पे, बताएगा कोई मुझे?
I think पड़ेगा। कैसे पड़ेगा? अभी तो देखा बच्चों अपन ने वाटर के लिए density equals to mass upon volume. Temperature बढ़ाते हैं तो वॉल्यूम बढ़ जाता है, वॉल्यूम बढ़ता है तो डेंसिटी कम होती है। वाटर का केस एक एक्सेप्शन है, है ना, एनॉमलस बिहेवियर, ऐसे ही नाम थोड़ी पड़ गया है ना। अगर नॉर्मल किसी चीज़ के एक्सपेंशन की बात करोगे, हीट देने पे नॉर्मल वॉल्यूम बढ़ता है, है ना, और हीट कम करने पे कम होता है। तो अगर मैं हीट दूंगा वॉल्यूम बढ़ेगा, और वॉल्यूम बढ़ा तो रो कम होगा। तो यहाँ से मुझे एक आइडिया तो लग गया कि अगर मैं किसी की डेंसिटी रो है और उसको अगर मैं हीट दूंगा तो उसकी डेंसिटी कम हो जाएगी, ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। सही है? क्यों? कब? जब मैं उसको हीट दे रहा हूँ, उसे निकाल नहीं रहा हूँ। निकालूंगा तो बढ़ जाएगी, समझ आया? अरे निकालोगे तो क्या होगा, वॉल्यूम कम होगा, वॉल्यूम कम होगा तो डेंसिटी बढ़ेगी नहीं? बिल्कुल बढ़ेगी। चलो तो मान लीजिए कोई मेरे पास लिक्विड है, लिक्विड बोला तो लिक्विड मान लीजिए, मान लीजिए लिक्विड लो। अरे सर आप तो लेयर बनाने लग जाते तुरंत, ठीक है। मान लो ये लिक्विड है, इसकी डेंसिटी रो दी हुई है बच्चों, रो, ठीक। इसको मैंने क्या किया, मैंने किया हीट, ठीक है, इसको मैंने क्या किया, हीट किया, और इसका टेम्परेचर में जो चेंज आया वो कितना हो गया, कितना आ गया बच्चों? अरे डी टी मान लो, लो बुरा मत मानो, डेल्टा टी नहीं डी टी मान लो, लो डी टी चेंज आ गया, ठीक है। चलो तो एक चीज तो हम क्या बोलेंगे कि इसका वॉल्यूम कुछ होगा वी, और वॉल्यूम में कितना चेंज आएगा, dV equals to V gamma D T। बोलो मैंने कुछ गलत बोला? वॉल्यूम एक्सपेंशन में हमने देख रखा है, बिल्कुल सही सर, एक इक्वेशन तो ये आ गई, चलो कोई बात नहीं। अब एक चीज बताओ, इनिशियल इसकी डेंसिटी रो कितनी होगी, rho equals to mass upon volume. बोलो ये भी सही है? बिल्कुल सही है सर, ठीक है। चेंज इन डेंसिटी क्या होगा, उसको मैं रो डैश से अगर डिनोट कर दूं, वो कितनी होगी, m upon V plus dV। बोलो मैंने कुछ गलत बोला? नहीं। अरे वॉल्यूम में चेंज कितना हो जाएगा, वॉल्यूम में चेंज कितना हो जाएगा, वी जो था और dV change और हो गया, तो ये नई डेंसिटी होगी। मास तो सेम रहेगा, जितना ये है उतना ही रहेगा, है ना, पाँच किलो है तो पाँच किलो ही रहेगा, समझ रहे हो मेरी बात को? चलो तो मैं क्या इन दोनों को डिवाइड कर दूं? कर दीजिए सर, आपकी मर्जी है। तो rho upon rho dash is equals to m upon V whole upon m upon V plus D V. बोलो सही है? बिल्कुल सही है। तो रो अपॉन रो डैश जो आ रहा है मेरे पास वो कितना आ जाएगा, दिस, चलो V plus D V whole upon V. बोलो सही लिखा मैंने? बिल्कुल सही लिखा बच्चों, बिल्कुल सही लिखा, ठीक। तो यहां से मैं क्या बोल सकता हूं, rho upon rho dash is equals to one plus D V over V.
बोलो सही लिखा है मैंने? बिल्कुल सही लिखा है। बच्चों एक चीज बताओ, क्या यहाँ से आपको एक चीज दिख रही है, डीवी ओवर डी क्या होगा? देखो ये जो ये इक्वेशन है इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, देखो यहाँ पर dv upon v is equals to gamma d t. बोलो कुछ गलत लिखा है? V को इधर लेके आ गया हूँ और ये dv over v को यहाँ सब्सटीट्यूट कर दूँ तो रो अपॉन रो डैश जो आएगा वो कितना आ जाएगा, वन प्लस गामा dt। ठीक, चलो सही है। अब सुनो यहाँ देखो, इसको मैं क्या लिख रहा हूँ, इसको रो को इधर ले जाता हूँ, इसको नीचे, तो rho dash equals to rho upon one plus gamma d t आ जाएगा। क्या आ जाएगा? Gamma d t, gamma d t, सही है। तो रो डैश कितना आ जाएगा, rho one plus gamma d t की पावर माइनस वन। बोलो सही लिखा है? सही लिखा है। बच्चों यहां लगेगा हमारा बाइनोमियल एक्सपांशन, जैसे इसमें एक्सपांशन चल रहा है बाइनोमियल भी आ गया है ना। चलो आप किसी को नहीं पता हो तो यहाँ पे देख लो, एक लाइन में लिखने वाला हूँ क्या होता है। ए प्लस बी की पावर एन जो होता है उसका बाइनोमियल एक्सपांशन होता है, या फिर वन प्लस का बताते हैं आपको, वन प्लस का आपको भी इजी पड़ेगा समझने में और मेरे को भी। आओ, वन प्लस ए की पावर एन का बाइनोमियल एक्सपांशन होता है वन प्लस एन ए, ए की जगह एक्स लिख दो, ए की जगह एक्स लिख दो बच्चों, वन प्लस एक्स की पावर एन, ठीक है, one plus n x plus one plus n n minus one x square upon factorial two, ये फैक्टोरियल वन था, plus n n minus one n minus two x cube upon factorial three, ये dash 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 चलता रहेगा। ठीक, इससे हम इसको खोलेंगे तो क्या लिखूंगा, rho dash equals to rho one plus n, n यहाँ पे कितना है माइनस वन, एक्स, एक्स की जगह क्या लिखूंगा gamma d t whole upon factorial one plus n कितना है minus one, n minus one, minus one minus one minus two, x square की जगह गामा डी टी का whole square upon factorial two, बाकी डैश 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 डैश। अब मुझे एक चीज बताओ, चेंज इन टेम्परेचर कैसा है, बहुत बड़ा है क्या? बहुत छोटा है, और छोटी सी वैल्यू का स्क्वायर कर दोगे तो वो और बड़ी हो जाएगी, सॉरी और छोटी हो जाएगी, है ना। अगर कोई छोटी चीज़ है ना, पॉइंट वाली वैल्यू है, है ना, पॉइंट मान लो वन बाई फोर है, पॉइंट टू फाइव होता है, ठीक है, वन बाई फोर का अगर स्क्वायर कर दोगे तो वन बाई सिक्सटीन हो जाता है, और कम हो गई। तो मैं क्या इस टर्म को नेग्लेक्ट कर सकता हूँ, टेंस टू जीरो?
तो कितना बचेगा, यही तो बचेगा बस इतना। इसको मैं लिख देता हूं अलग से, है ना। इसको देखो मैं ऊपर लिख रहा हूं, इस टर्म को मैं ऊपर लिख रहा हूं, यहां लिख देता हूं, ठीक है। तो देखो क्या लिखूंगा, rho dash equals to rho one minus one का इंटू कर देंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस गामा डी टी, और क्या बचेगा, फैक्टोरियल वन अपना वन रहता है, वन का फैक्टोरियल वन होता है, तो रो डैश अपना कितना आ जाएगा, rho one minus gamma D T. This is the expression for effect of density on effect on density of liquid. किसी भी लिक्विड की डेंसिटी में जो इफेक्ट पड़ता है वो ये आता है। बोलो ये चीज़ क्लियर हुई? और देखो सही भी लग रहा है, initial density rho dash, sorry initial density rho, जो नई डेंसिटी आई है वो कुछ माइनस होके आई है, वन माइनस। मैंने बोला था एक्सपेंशन हो रहा है, हीट दी, एक्सपेंड किया मतलब वॉल्यूम बढ़ा, वॉल्यूम बढ़ा तो ये देखो वॉल्यूम बढ़ा, देखो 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 आए शनिवार आओ, ये देखो वॉल्यूम बढ़ा, वॉल्यूम बढ़ा तो डेंसिटी कम, डेंसिटी कम तो कुछ ना कुछ कम आनी चाहिए। ये देखो कमी तो आ रही है, पहले रो थी उसमें से कुछ सब्ट्रैक्ट होके आ रही है। बोलो सही है, समझ में आ रहा है? आ रहा है समझ में तो बहुत बढ़िया। आज का लेक्चर हमारा यहीं एंड होता है, ठीक है। हमने इतनी सारी चीजें देख ली, नेक्स्ट लेक्चर में हम आपके लिए लेके आएंगे स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, देन उसके बाद हम स्विच करेंगे कि चेंज कैसे होती है स्टेट की, राइट। फिर हीट ट्रांसफर पे आएंगे कि हीट को कैसे ट्रांसफर किया जाता है, है ना। कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन भी आएगा, ब्लैक बॉडी रेडिएशन, एनसीईआरटी में सब दिया हुआ है, सब कुछ कराते जाएंगे, है ना। इससे रिलेटेड आपको जो भी आज पढ़ाया गया है, जो भी जितना भी आपको पोर्शन पढ़ा दिया जाए, उसको आप एनसीईआरटी में एक बार रीड कर लिया कीजिए, रीड, क्योंकि क्या होता है डायरेक्ट एनसीईआरटी पढ़ते हैं तो हमें नहीं समझ आता, लेकिन अब समझने के बाद जैसे एनोमलस एक्सपेंशन हमने देखा, राइट, उसको अब एनसीईआरटी में समझ के देखा, अब उसको पढ़ना एक बार रीड करना, बस आपको चीज़ ऐसा लगेगा कि बिल्कुल सही समझ में आ रही है, है ना। तो उसको भी रीड करना मस्ट है, एनसीईआरटी रीड करना, राइट। तो चलिए बच्चों, ऐसे ही मस्ती करते रहिए, मस्ती मीन्स पढ़ाई करते रहिए, है ना। एग्जाम्स पास आ रहे हैं और बिल्कुल मन लगा के पढ़ाई करते रहिए। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं हम लोग, जब तक के लिए tata bye bye. Next lecture में मिलते हैं, बाय।